नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका SSC learning point by Singh sir. आज हम करेंगे Average का अपना एक अलग पार्ट करने जा रहे हैं, ठीक है। और बाकी जो भी पार्ट कंप्लीट हो चुके हैं, लगभग 150 तक क्वेश्चन कंप्लीट हो गए हैं, तो उनको भी कंप्लीट कर लो। Average बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको क्वेश्चन मिलता ही है उसको, अब उसको डील के मत चलना, पता लगे कि बाद में कर लेंगे। ये ऐसा चैप्टर है अचानक से तो कंप्लीट नहीं होगा, इसमें टाइम लगता है। देखो क्वेश्चन क्या करते हैं हम लोग, आप लोग पढ़ेंगे और मैं उसको सोल्यूशन करवा दूंगा, जिससे आपका भी टाइम बचेगा, मेरा भी, और आपको थोड़ी मेहनत भी करनी पड़ेगी, जिससे क्या होगा आपका टाइम, आपका दिमाग भी खुला रहेगा। पैसे क्या होता है, सुनते हैं केवल कानों से, कुछ भी मेहनत नहीं होती, ठीक है। तो देखो यहाँ पर तीन यानी कि चार लोग क्या कर रहे थे, जेड से छः अधिक है। अब यहाँ से देखो चीजें समझने में कॉम्प्लिकेटेड हो रही है, तो ऐसे लिख लो, कोई दिक्कत थोड़ी ना इसमें, कोई मार के भगा देगा क्या। X plus Y plus Z, इनका औसत जेड से छः अधिक है, बस बात खत्म हो गई। फिर कह रहा था एक्स और वाई का औसत इतना है, यानी कि एक्स वाई का सम कितना हो गया, हंड्रेड हो गया। कह रहा था यू जेड से छः कम है, यू किससे, जेड से छः कम है। तो सबसे पहले यहाँ लिख लो सौ प्लस का जेड बराबर थ्री जेड प्लस का कितना हो गया, अठारह हो गया। तो इधर आ जाएगा ये दो, इधर आ जाएगा, इसको अठारह माइनस कर देंगे तो बयासी हो गया, इधर टू जेड हो गया, यानी कि जेड बराबर कितना आ गया, दो चौकू आठ, दो एकम दो आ गया। हमें ए के वैल्यू पता लग चुकी है कितनी आ गई, इकतालीस आ गई। अब यहाँ से देखो इकतालीस से तो क्या कह रहा था, उनका औसत निकालना, चलो ठीक है। अब यू क्या कह रहा था, जेड से छः कम है, यानी कि जेड से छः कम है तो इकतालीस माइनस का छः करेंगे कितना आ जाएगा, पैंतालीस आ जाएगा, सॉरी पैंतीस आ जाएगा। इन दोनों को जोड़ दो, पाँच एक छः हो गया, चार तीन सात हो गया, बटे दो कर दो, तो यहाँ से दो तीन छः हो गया, दो अट्ठे सोलह, आंसर। अगला सवाल, तीन संख्याएं का अनुपात इतना था, वर्गों का योग इतना दिया गया था। अब यहाँ से देखो अनुपात इतना, वर्गों का योग इतना, औसत हमको निकालना है। तो सबसे पहले इनका वर्ग करना पड़ेगा, यानी कि दो दूनी चार, तीन त्रिका नौ, चार चौकू सोलह, सोलह और नौ पच्चीस, पच्चीस और चार उनतीस हो गया, और साथ में एक्स स्क्वायर रहेगा क्योंकि two x three x four x चलेगा, टू थ्री फोर नाइन हो गया। अब यहाँ से देखो कह रहा था तीन संख्याओं का औसत ज्ञात कीजिए। अब यहाँ पर हमने क्या किया था, सम ही तो किया है, यानी कि Average करते तो तीन से डिवाइड करना पड़ता हमको, ये किसका आता है, ये वर्गों का Average आ जाता। लेकिन यहाँ से एक चीज थोड़ी सी सोचने की कोशिश करो, क्या सोचोगे कि अब इतना बड़ा नंबर है और x की वैल्यू निकालनी है, उसके बाद हमें क्या करना है, two x plus three x plus का फोर एक्स अपॉन में थ्री करना है। तो यहाँ पर ऐसा नंबर लिखो कि जो यहाँ तक तुम्हें पहुंचा दे, यानी कि लास्ट में हमें एक तो चाहिए ही चाहिए, क्योंकि नौ में एक का गुणा करेंगे, ठीक है। अब ऐसा नंबर यहाँ पर देखो जो तुम्हें लगे कि हाँ ये कट जाएगा, किससे, ट्वेंटी नाइन से, और स्क्वायर भी बना देगा। तो हमारे दिमाग में लास्ट में एक वाला एक ही नंबर आया इक्यासी। या तो आपको उनतीस का टेबल याद हो, डिवाइड कर लो बढ़िया से, नहीं याद हो तो इसी तरीके से हिट एंड ट्रायल से करना पड़ेगा। मैंने भी ऐसे ही किया, चार तीन सात दो नौ हो गया, नौ गुणे नौ बटे तीन कर दो, तीन त्रिका नौ, नौ तीन सत्ताईस, ये आ भी चुका है शायद पिछले बार में, ठीक है। अगला सवाल करते हैं।
आठ लगातार संख्याओं का औसत इतना है, सबसे बड़ी संख्या। अब इसमें थोड़ा सा दिमाग लगाना होता है, जैसे दस दशमलव पाँच है, आठ लगातार यानी कि चार इधर रही होंगी और चार इधर रही होंगी, तीन और ये चार हो गई। अब यहाँ से समझो, अगर मान लो इससे इस पर जाते तो ये पॉइंट फाइव बढ़ाता ग्यारह है, फिर एक एक बढ़ता है, यानी कि एक बढ़ा, दो बढ़ा, तीन बढ़ा, कितने बढ़े ग्यारह से तीन बढ़ गए, यानी कि सबसे बड़ी संख्या क्या आ गई चौदह। आपको ये सोचना है कि आप जैसे एवरेज आया, एवरेज हम क्या निकालते, लास्ट ऑफ फर्स्ट का जोड़ के बटे दो करते, तो हो सकता है नंबर देखो अब कितने रहे, आठ नंबर रहे तो आपका दशमलव में आ गया, पॉइंट फाइव इधर बढ़ेंगे, पॉइंट फाइव इधर बढ़ेंगे, फिर आपके सीक्वेंस से नंबर चलते रहेंगे। तो ये चीज़ आप देख लेना, ठीक है। चलो फिर अगला सवाल करते हैं। अब यहाँ से देखो स्कोर कितना अठहत्तर किया, सी डी ई का इतना है, ई और एफ औसत स्कोर 48 है, ई और सी का औसत स्कोर 60 है, तो सभी का पूछा गया। तो देखो ए बी सी 78 हो गया, सी डी ई 52 हो गया, फिर कह रहा था ई और एफ 48 हो गया, फिर कह रहा था ई और सी 60 हो गया। अब यहाँ से देखो नंबर छोटे ही छोटे तो लिखे, आप अपने दिमाग से पूछो कि इसमें आपको कौन सी चीज करने में आसानी रहेगी। आप डिवीजन मेथड से किसका इन दोनों को फॉलो करेंगे तो ई सी कॉमन हो रहा, डी निकल के आ जाएगा, फिर आप वहां से निकालेंगे। इससे बढ़िया गुणा करके कर लो ना, यानी कि अगर ए बी ए प्लस का बी प्लस का सी, टाइम नहीं लगना है, आपकी स्पीड होनी चाहिए बरकरार बस। तीन अट्ठे चौबीस, तीन सत्ते इक्कीस और दो तेईस हो गया। इनका अगर हम सम निकालते तो सी प्लस का डी प्लस का ई कितना आ जाता है, तीन दूनी छः, तीन पंजे पंद्रह। फिर यहाँ से निकालते किसका, ई प्लस का एफ निकालते तो अड़तालीस दूनी छियानवे हो गया। फिर ई और सी निकालते कितना हो गया, साठ दूनी एक सौ बीस हो गया। अब यहाँ से देखो तुम डी आसानी से निकाल लोगे, कोई दिक्कत कोई समस्या किसी प्रकार की बिल्कुल भी नहीं होगी। तो डी जैसे ही हमने निकाला तो छः पाँच से दो गया तीन हो गया। अब देखो हमें ए बी सी की वैल्यू पता है, डी की वैल्यू पता है, ई एफ की वैल्यू पता है, इन सबको हमें जोड़ना था बस, ठीक है। तो यहाँ से देखो छः चार दस छः सोलह की छः हो गया, हासिल लगा एक हो गया, चार नौ चार तेरह, तेरह और तीन सोलह की छः, हासिल लगा एक तीन तीन हो गया, बस खत्म हो गई कहानी। लोग कितने हो गए, ए से एफ तक जा रहे हैं, छह लोग हो गए, छह रंग छत्तीस, छह कम छः आंसर हो गया। तो इसमें ज़्यादा डेविएशन के पीछे अगर भागोगे तो टाइम भी लग जाएगा, बाकी अगर आप माहिर हैं तो फिर बात ही अलग है। तीन साल पहले एबीसी की औसत आयु इतनी थी, तीन साल पहले यानी कि प्रेजेंट में सबकी तीन तीन जुड़ जाएगी, यानी कि एवरेज कितना हो जाएगा, बत्तीस हो जाएगा। पाँच वर्ष पहले यानी कि बीसी की पाँच वर्ष अभी अगर निकाल लें तो तेईस में पाँच अट्ठाईस हो जाएगा, क्योंकि पाँच वर्ष पहले की अगर जोड़ते तो इसमें भी पाँच और इसमें भी पाँच जोड़ता। तो कह रहा था एक ही वर्तमान आयु क्या होगी। देखो सिंपल सी बात, ये लॉजिक लगाओ, कि बीसी का एवरेज 28 था, ए के आने से एवरेज बढ़ा है कि घटा है? बढ़ा है, यानी कि वो 28 से तो ज़्यादा लेके आए। कितना बढ़ गया भाई? चार बढ़ गया। कै लोगों में? तीन लोगों में, टोटल बारह बढ़ गया, यानी कि ये इतना लेके आया होगा, आठ दो दस हो गया, यानी कि चालीस आंसर। अगला सवाल करते हैं। अब इस टाइप का सवाल हम बता चुके हैं आपको। देखो कैसे क्या करना है, क्या नंबर है, दो और दो चार है। अब इसमें चार का गुणा करेंगे तो यूनिट डिजिट जीरो आ जाएगी। तो देखो नौ, नौ चार तेरह हो गया, तेरह में क्या जोड़ा जाए कि हमें जीरो मिल जाए, यानी कि एक्स की वैल्यू सात हो गई, तो आठ सात पंद्रह हो गया और बारह सात उन्नीस हो गया। एवरेज निकालेंगे, जोड़ देंगे, यानी कि चौंतीस बटे दो, यानी कि सत्रह आंसर। अगला सवाल, अब देखो इस सवाल में आपको अगर बेसिक से ही जाना है तब भी आसान है ये सवाल। जैसे यहाँ से अगर सम निकालते हैं हम दोनों बता देंगे। अठारह पंजे नब्बे हो गया, अठारह छक्का एक सौ आठ में अगर नौ जोड़ दिया तो एक सौ सत्रह हो गया। यहाँ से करेंगे सात सौ बीस हो गया, यहाँ से करेंगे नौ अट्ठे बहत्तर हो गया, नौ पन्ना पैंतालीस, पैंतालीस और सात बावन हो गया, यानी कि दो और दो दो चार हो गया, पाँच सात पाँच बारह हो गया। यहाँ से हम नंबर निकाल लिए, दो बचा, चौदह से सात गया सात बचा, और इतना आ गया ये नंबर जो एक्स्ट्रा उसमें इंक्लूड था, यानी कि ग्यारह सौ सत्तर से हम बहत्तर कम कर देंगे तो दस से दो गया आठ हो गया, और बचा कितना छः, सोलह से सात गया नौ बचा, और ये कितना हो गया दस, बटे में कर दो कितने नंबर बचे सत्रह हो गया, सत्रह छक्का एक सौ दो हो गया, तो नौ से दो गया सात बचा, फिर सत्रह छक्का एक सौ दो हुआ था, अब तो ज्यादा हो जाएगा, फिर सत्रह चौकू अड़सठ, सत्रह अपना पचासी, यानी कि सत्रह चौकू अड़सठ, यानी कि आंसर लगा दो सिक्सटी फोर पॉइंट सिक्स। अब यहाँ से एक चीज समझने की कोशिश करो, जैसे डेविएशन मेथड लगाते हैं तो ये पैंसठ हो गया, दस का कितना हो गया बहत्तर हो गया, और नौ का कितना हो गया अट्ठावन हो गया, ठीक है। अब वो नंबर इसमें इंक्लूड है, यानी कि कहीं ना कहीं उसके पास पैंसठ तो रहा होगा, पैंसठ नहीं रहता तो सबका एवरेज कैसे आता, आता ही नहीं। तो यहाँ से एक चीज देखो, ये वाले लोग कम लेके आए, ज्यादा लेके आ गए, कितने ज्यादा लेके आ गए सात, कितने लोगों में सत्तर, सॉरी दस लोगों में। तो यहाँ पर जैसा आता है वैसा ही लिख देते हैं जब इंक्लूड होते नंबर। यहाँ पर देखो ये कम लेके आ गए, कितना कम लेके आ गए सात कम, नौ लोगों में तिरसठ कम लेके आ गए, कम आया तो कम का लिख दो, ठीक है। तो यहाँ से वो वाला नंबर निकल के आ जाएगा जो हमने यहाँ से बहत्तर निकाला। कैसे निकलेगा, पाँच सात छः तेरह माइनस का तिरसठ, पाँच से तीन गया दो, तेरह से छः गया सात, ये नंबर देखो निकल आया। तो ये ये कैलकुलेशन थी, ये आपका इस तरीके से। और देखो अब 18 का एवरेज पैंसठ है, अब इसमें से एक संख्या हटा दी जा रही है, कितने की, जो बहत्तर की है। तो एक चीज बताओ, एवरेज से ज्यादा लेके जा रहा कम लेके जा रहा बहत्तर वाला, एवरेज से ज्यादा, यानी कि एवरेज तो पैंसठ से कम आएगा, कम आएगा तो ये तो चले गए थे ना, आंसर आ चुका था। अब कितना आएगा तो देखो पैंसठ और बहत्तर में डिफरेंस देखो कितने का डिफरेंस आ रहा, सात का डिफरेंस आ रहा। अब ये सात कम करेगा कितने, अठारह लोगों में, अठारह लोग, अठारह बचे, कितने बचे थे, सत्रह बचे ना, सत्रह में इसको डिवाइड करना पड़ेगा। तो यहाँ पर लगभग देखो अगर पॉइंट लगाएंगे जीरो बढ़ाएंगे तो सत्रह चौकू अड़सठ हो गया, तो पैंसठ से पूरा एक घटाया चौदह चौंसठ हो गया, और दस से चार चला गया छः हो गया, यानी sixty four point six something answer. तो आपके पास दोनों हैं, जो भी आपको सरल लगे उससे आप कर सकते हैं, ठीक है। मैं सोच रहा था कि डेविएशन वाला टफ होगा लेकिन वो आसान निकला, कोई बात नहीं। सात क्रमागत विषम संख्याओं का औसत सत्ताईस है, ठीक है। अंतिम संख्या को सूची से हटा दिया जाए तो शेष संख्याओं का औसत क्या होगा? तो देखो एक दो तीन इधर हो गई, एक दो तीन इधर हो गई। अगर आप डायरेक्ट आंसर लगाते तो आपका आंसर आ चुका था, ठीक है। अब विषम संख्याएं हैं, यानी कि अगली कौन सी आएगी उनतीस, फिर अगली कौन सी आएगी इकतीस, फिर अगली कौन सी आएगी तैतीस। तो यहाँ से देखो इस संख्या को हटाया जा रहा है, यानी कि ये जा रही हैं, यानी कि एवरेज से कितना ज्यादा लेके जा रहे हैं ये लोग, पांच ज्यादा सॉरी छह ज्यादा लेके जा रहे हैं, बिल्कुल जाने दो। अब छह का एवरेज कम होगा क्योंकि ये ज्यादा लेके जा रहा, तो सत्ताईस से तो एवरेज कम आएगा। कितना कम आएगा, देखो छह कम होगा, यानी कि एक लोगों में एक दो तीन चार पाँच छह लोग बचे, डिवाइड कर दो, यानी कि एक का कम कर दो, आंसर ट्वेंटी सिक्स। तो आप डायरेक्ट भी लगा सकते हैं इसको, आपको सर ध्यान रखना होगा। ग्यारह संख्या का औसत अस्सी है, पहली चार संख्याओं का औसत इतना है, अगली चार संख्याओं का औसत इतना है, तो नौवीं संख्या दसवीं संख्या से छह अधिक है और दसवीं संख्या ग्यारहवीं संख्या से छह कम है, नौवीं और ग्यारहवीं संख्या का औसत क्या होगा? तो देखो नौवीं संख्या, दसवीं संख्या और फिर ग्यारहवीं संख्या, ठीक, दोनों में कॉमन कौन सी संख्या है, एक्स है, तो इसको मान लो। देखो दसवीं संख्या ग्यारहवीं संख्या से छह कम है, ए यानी कि ये छह ज्यादा रहा होगा। फिर कह रहा था नौवीं संख्या दसवीं संख्या से छह अधिक है, तो भैया जे भी छह अधिक हो गए, दोनों बराबर हो गए, कोई बात नहीं, हो जाने दो। अब देखो यहाँ से देखो पहली चार और अगली चार, यानी कि चार चार आठ संख्याएं हुई हैं और टोटल है कितनी ग्यारह, यानी कि तीन संख्याएं जो बची हैं वो ये वाली हैं। अब यहाँ से देखो सबका एवरेज अस्सी तो होना ही होना था, यानी कि ये जो तीन संख्याएं हैं इनके पास तीन गुणे अस्सी, यानी कि टोटल अगर हमने निकाल लिया, सबके पास इंडिविजुअल देखते तो अस्सी अस्सी होना ही था, और अगर सब निकाल लिया तो तीनों को मिलाकर दो सौ चालीस रखना ही था, तभी हमारा एवरेज इतना आता, नहीं तो नहीं आता। अब देखते हैं कितना कितने कम किया कितना ज़्यादा किया। अब 80 और 74.5 में डिफरेंस देखते हैं, तो 80 से पूरा 75 गया 5, यानी कि 5.5 आया, यानी कि इतना ज़्यादा हो रहा है कि कम हो रहा है। पहले तो देखो कम हो रहा है एवरेज से, यानी कि इसकी भरपाई भी इन लोगों को करनी पड़ेगी, तभी तो एवरेज प्रॉपर हो पाएगा। तो चार लोगों का इतना कम हो रहा था, इनको भरपाई करनी है। अब देखो यहाँ से 82.5 में 80 का कितना आ रहा, 2.5 आ रहा, इतना अधिक आ रहा है भाई, बयासी ज़्यादा हो रहा अस्सी से, तो तो इतना अधिक आ रहा है तो इसकी कमी करनी पड़ेगी इन लोगों को, भाई एवरेज मेंटेन करना है ना। इस टाइप का सवाल करा चुके हैं, अगर पिछले वीडियो नहीं देखे तो आपको ऐसे ही दिक्कत होगी, ठीक है। तो देखो चार लोगों में 2.5।
अब ये सम आ गया तीन संख्याओं का, हमारे हिसाब से कितना सम था, तीन एक्स प्लस का बारह था। बात खत्म हो गई, यहीं पर आपका सवाल निबट चुका है जितना निबटना था। तो देखो यहाँ से आठ तीन चौबीस, दो सौ चालीस प्लस का चार पंजे बीस, चार पंजे बीस हो गया, पच्चीस चौकू सौ हो गया, बराबर में थ्री एक्स प्लस का ट्वेल्व हो गया। तो ये ट्वेल्व इधर जाएगा, इधर दो बच जाएगा, दस दो बारह हो गया, बारह इसमें जोड़ देंगे तो दो चार एक पाँच, दो सौ बावन, थ्री एक्स हो गया। एक्स बराबर हो जाएगा तीन अट्ठे चौबीस, तीन चौकू बारह। अब हमें चाहिए क्या, नवी और ग्यारहवीं संख्या का औसत, यानी कि नवी और ग्यारहवीं का टू एक्स प्लस का बारह बटे दो निकालना था, यानी कि एक्स प्लस छः की वैल्यू, यानी कि चौरासी प्लस का हम अगर छः कर देंगे तो हमारा नाइन्टी आंसर आ जाएगा। कहीं कुछ गलत कर दिया क्या? अच्छा हाँ यार, जल्दबाजी। यहाँ से देखो बारह अगर बाईस से घटाते तो ये दस देता है, यहाँ पर बीस आएगा। इसमें बहुत ज़्यादा गलतियाँ हो गई, ठीक है, माफ़ कीजिएगा। देखो यहाँ पर क्या लगा था, माइनस, तो ये माइनस हो गया, ठीक है। और इधर कितना हो जाएगा, ये दस और ये दस प्लस का था, यानी कि ये इससे कैंसिल आउट हो जाता, तो केवल दो सौ चालीस ही बचता, दो सौ चालीस बचता, तीन अट्ठे चौबीस यानी कि अस्सी आता, यानी कि एवरेज हमारा हो जाता अस्सी प्लस का छः यानी कि एटी सिक्स। माफ़ कीजिएगा इस चीज़ के लिए, वैसे आपको समझ में आ गया होगा। एक लाइन में इसका आंसर लिखना होता है, मतलब एक लाइन लिखनी होती है, उसके बाद आपका आंसर सिर्फ कैलकुलेशन पे डिपेंड करेगा आप कितना फास्ट कर रहे हैं, ठीक है। चलो फिर अगला सवाल करते हैं। देखो ए बी का कुल संख्या इतनी है, ए और बी की तुलना में तीस परसेंट अधिक है। ए में छात्र बी की तुलना में यानी कि दस है तो इसमें तेरह है। बी में छात्रों का औसत वजन में ए में छात्रों की तुलना में पचास परसेंट अधिक है। बी में छात्रों का औसत वजन ए में छात्रों की तुलना में पचास परसेंट अधिक है, यानी कि ये टू एक्स है तो ये थ्री एक्स हो गया एवरेज। तो यहाँ से गुणा कर देंगे, तेरह दूनी छब्बीस एक्स प्लस का दस तिया तीस एक्स, टोटल कितने स्टूडेंट हैं, तेईस है, और गुणे में कितना एवरेज हो जाएगा, छप्पन हो जाएगा। ये भी सवाल हो चुका है पहले, ठीक है, तो आप लोग अच्छे से करते रहो। ये कैंसिल आउट हो गया। अब हमें थ्री एक्स की वैल्यू चाहिए तो किसका निकालना था, वी का, तो तेईस तिया उनहत्तर आंसर। अगला सवाल, अब ये बिल्कुल सेम सवाल है, आप लोग खुद से करेंगे पिछली वाली की तरह। अब यहाँ से देखो तीन धनात्मक संख्याएं हैं, ऐसे मान लिया, ठीक है। दो का औसत तीसरी संख्या में जोड़ दिया जाता है, किन्हीं भी दो का औसत तीसरी संख्या में जोड़ दिया जाता है, तो परिणामी योगफल एक सौ चौवन, फिर कर दिया b प्लस का c अपॉन में टू प्लस का a, कितना आ गया एक सौ अड़तालीस। फिर किसको किसको ए बी जोड़ चुके, बी सी जोड़ चुके, अब रह क्या गया ए प्लस का सी अपॉन टू प्लस का बी बराबर कितना एक सौ बत्तीस। तो कह रहा था तीन संख्याओं का योग क्या होगा, तो सबसे पहले देखो अगर हम इसको एक को अकेले को सॉल्व करते हैं तो ए प्लस बी प्लस का टू सी बराबर दो चौकू आठ हो गया, पंद्रह दूनी तीस हो गया। अब टू सी इसी तरीके से टू ए बनेगा, इसी तरीके से टू बी बनेगा, यानी कि यहाँ से ए प्लस का टू बी प्लस का सी बराबर हो गया दो दूनी चार, दो तीन छः, दो एकम दो। फिर बन गया तुम्हारा ए टू ए कर लो, टू ए प्लस का बी प्लस का सी बराबर दो अट्ठे सोलह हो गया और चौदह दूनी अट्ठाईस एक उनतीस हो गया। इनको जोड़ देंगे तो देखो दो और एक तीन एक चार बनेगा, सब में चार चार आ जाएगा, ए प्लस का बी प्लस का सी। तो आठ चार बारह छः अठारह हो गया, हासिल लगा एक हो गया, सात नौ सात सोलह एक छः हासिल लगा एक हो गया, चार दो छः दो आठ हो गया। तो यहाँ से करेंगे चार दूनी आठ, चार एकम चार, चार सत्ते अट्ठाईस, आंसर। अगला सवाल, एक नाव में 25 बक्सों का औसत दो किलोग्राम बढ़ जाता है, अड़सठ किलो वजनी बक्से का एक नए बक्से में बदल दिया जाता है। अब एक से एक देखो, दो बढ़ रहा है कि घट रहा है? बढ़ रहा है, यानी कि अड़सठ की वजनी के बक्से के एक नए बक्से में बदले, यानी कि वो अड़सठ से तो ज़्यादा लाया, पच्चीस दूनी पचास किया, एक सौ अठारह आंसर। भाई अड़सठ से तो ज़्यादा आना है तो पच्चीस गुणे दो। इसी सवाल, इन्हीं ही सवालों में टाइम बचता है पेपर में, ये तो मिल तो जाए तो इन्हें ऐसे उधेड़ो कि ये भी याद रखें। चार साल पहले पांच सदस्यों के एक समूह था, ठीक है, उनकी इतनी चार साल पहले पांच लोग थे, लेकिन अब प्रेजेंट में सब में चार चार जोड़ देंगे, प्रेजेंट का हो जाएगा, यानी कि एवरेज कितना हो गया बयालीस। एक और व्यक्ति समूह में शामिल हो जाता है और समूह के सदस्यों की वर्तमान औसत आयु चवालीस वर्ष हो जाती है। तो एक चीज बताओ, एवरेज बड़ा है कि घटा है? बड़ा है, यानी कि बयालीस से तो ज्यादा लेके आया। कितना ज्यादा लाए भाई? दो। अब कितने लोगों में दो ज्यादा हो गया? छह लोगों में, क्योंकि एक वो खुद भी हो गया तो टोटल छह हो गए, छह दूनी बारह ज्यादा लाए, यानी कि दो दो चार पाँच एक चार एक पाँच। आंसर लगा दो, घबराने वाली कोई बात नहीं, आप लोग मजे से पढ़ते रहो, ठीक है। क्या था, एक कक्षा में सभी छात्रों का औसत पचपन किलोग्राम है, लड़कों और लड़कियों का औसत वजन का अनुपात इतना है, तो यदि चालीस परसेंट छात्र लड़के हैं और शेष लड़कियां हैं तो लड़कों का औसत वजन कितना होगा? देखो चालीस परसेंट कौन है? लड़के हैं, साठ साठ परसेंट लड़कियां, ऐसा होता नहीं कभी। यहाँ से करेंगे कैंसिल, दो दूनी चार, दो तीन छः हो गया। ये तो हमारी संख्या हो गई। अब इनका पाँच एक्स और चार एक्स एवरेज था, तो पाँच दूनी दस एक्स प्लस का चार तिया बारह एक्स, टोटल संख्या पाँच, पाँच का पचपन में गुणा कर देंगे तो सम आ जाएगा, इसके बराबर कर दो पचपन गुणे पाँच, तो यहाँ से जोड़ेंगे दो और एक एक दो हो गया, गुणे में एक्स हो गया, तो ग्यारह दूनी बाईस, ग्यारह पन्ना पचपन हो गया, यानी कि पच्चीस बटे दो आ गया। हमें चाहिए किसका? लड़कों का। लड़के कितने थे? इतने थे, यानी कि फाइव इंटू पच्चीस बटे दो कर दो, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस बटे दो, दो छक्के बारह हो गया, दो दूनी चार हो गया, दो पंजे दस, आंसर। अगला सवाल, अब इतने इतने देखो नंबर दिए गए थे, औसत दिया गया था, हमने पहले ही बताया, जैसे लिखा five two four four six six three x four, अब एक्स फाइव टू। यहाँ पर देखो दूसरे नंबर पे एक्स लिखा है सबसे पास में, लास्ट में लिखा होता तब तो कुछ करना ही नहीं था। अब इसमें देखो हमें दो नंबर इसके निकालने पड़ेंगे, चार का गुणा करते हैं इसमें, यानी कि फाइव टू नाइन इंटू में फोर, चार नेम छत्तीस हासिल लगा तीन, चार दूनी आठ और तीन ग्यारह हो गया। हमें यूनिट यूनिट डिजिट के बाद ग्यारह चाहिए, एक चाहिए, तो देखो छः चार दस हो गया, दस चार चौदह हो गया, चौदह दो सोलह हो गया, छः तो मिल गया, हासिल लगा एक तीन, छः तीन नौ हो गया और नौ पाँच चौदह हो गया। चौदह में क्या जोड़ा जाए कि हमको एक मिल जाए, तो इसमें सात और जोड़ा जाएगा, यानी कि एक्स की जगह क्या रहा होगा सात। बस यहीं पर खेल खत्म कर दो, सतहत्तर हो गया, प्लस का चौदह सत्ते अट्ठानवे, अट्ठानवे से अगर नौ घटाएंगे तो एट्टी नाइन, एट्टी नाइन आ जाएगा, ठीक है। तो नौ सात सोलह छः हासिल लगा एक हो गया, यानी कि आठ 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 सोलह हो गया, बटे दो कर दो, दो अट्ठे सोलह हो गया, दो तीन छः आंसर। अगला सवाल, ये तो आसान है, पांच लोगों का एवरेज छप्पन दिया गया था और सात लोगों का एवरेज पचास। कोई भी एवरेज बीच का मान लो, बीच का क्या है पचास ही मान लो, तो ये कितना ज़्यादा छः, छः पंजे तीस ज़्यादा हो गया, यहाँ तो कोई फ़र्क ही नहीं पड़ना। अब कितने लोगों में बटेगा, बारह लोगों में, यहाँ से कर देंगे बारह दूनी चौबीस, बारह पंजे साठ, यानी कि पचास से दो दशमलव पाँच ज़्यादा आ जाएगा, तो आंसर लगा दो ए। अगला सवाल, अब यहाँ से देखो ये तो वन लाइनर वाला सवाल है, पहले तो नंबर इनको पहले किया करो फोकस, इनको बना लो, इसमें जो भी कॉमन हो उनको पहले लिख लिया करो। सेवेंथ नंबर है, एट्थ है और नाइन्थ है। सेवेंथ कॉमन है तो एक्स मान लो, आठवीं संख्या से पाँच कम है, ठीक है, नवीं संख्या से दस कम है, ठीक है, ये संख्याएं हो गई। अब यहाँ से देखो इन संख्याएं जो तीन है, तीन के बाद कितना कितना रहा होगा, इतना तो रहा होगा, मजबूरी है, क्योंकि बारह लोगों का एवरेज हमें इतना बनाना है तो इनकी मजबूरी है इतना लेके आना, कम ज़्यादा होगा वो अभी बाद में बात करेंगे, लेकिन इतना तो उनकी मजबूरी है, ये तो लाएंगे ना। अब देखो यहाँ से ये लोग कितना कम लेके आए हैं, तो यहाँ से डिफरेंस करेंगे, पाँच से चार गया एक और पाँच से दो गया तीन, इतना कम लेके आए हैं, कितने लोगों में, छः लोगों में, यानी कि टोटल इतना कम लाए। इसकी भरपाई करनी पड़ेगी भाई, एवरेज मेंटेन करने के लिए इसकी कहीं ना कहीं से तो भरपाई करनी पड़ेगी, तो इन्हीं को करनी पड़ेगी, यही एक महाशय अलग लेके बैठे हैं दुनिया। फिर यहाँ से देखो ये क्या हुए, ये एवरेज से ज़्यादा लाए, यानी कि डिफरेंस करेंगे बारह से पाँच गया सात, किससे डिफरेंस लिख दें दो और पच्चीस दशमलव पाँच, बारह से पाँच गया सात हो गया, सात से पाँच गया दो, यानी कि इतना अधिक लाए एक लोगों में, टोटल कितने लोगों में तीन, यानी कि यहाँ से इसकी कमी करनी पड़ेगी क्योंकि ये लोग क्या ले आए, एक्स्ट्रा ले आए। हमारे हिसाब से तीनों संख्याओं का सम इतना आ गया और हमने जो रेशियो बनाया था वो थ्री एक्स प्लस का पंद्रह हो गया। अब पूछा गया आठवीं और नौवीं का औसत, यानी कि इन दोनों का एवरेज अगर निकालते तो एक्स प्लस का बटे दो करते तो पंद्रह बटे दो, इस तरीके से दो सत्ते चौदह, दो पंजे दस हो गया। अब यहाँ से हमको करना पड़ेगा सॉल्व। वैसे अगर जल्दबाजी में लगाना होता तो आंसर इसका आप लगा सकते थे, अगर आप जल्दबाजी में लगाना होता तो, क्योंकि देखो पॉइंट फाइव यहाँ पर आ गया तो यही आंसर होगा।
ठीक है, वैसे पूरा करके ही देखना, पता लगे कर लो, फिर बाद में गालियाँ दो कि ऐसे तो आता नहीं है, बता देते हैं कहाँ कहाँ से। तो सोचो, तीन पंजे पंद्रह हो गया, हासिल लगा एक, पच्चीस तिया पचहत्तर, एक छिहत्तर हो गया। फिर छः कम छः छः तिया अठारह हो गया, माइनस का सत्ताईस तिया इक्यासी तो इन दोनों का डिफरेंस करेंगे, पाँच बचा दस दशमलव पाँच बचा छिहत्तर दशमलव पाँच जोड़ देंगे। तो पाँच पाँच दस की जीरो हो गया, और फिर हासिल लगा एक सात एक आठ हो गया, और इधर हो गया सात एक आठ हुआ ना, क्या बात है, पाँच पाँच दस की जीरो हासिल लगा एक हो गया, और सात हुआ, सात हो जाएगा, यहाँ पर सतहत्तर होगा, बराबर में हो गया थ्री एक्स प्लस का पंद्रह। तो इधर लेके आएंगे, सात से पाँच गया दो, सात से एक गया छः, बराबर हो गया थ्री एक्स। यहाँ पर भी कैलकुलेशन सही कर लो, ठीक है, अब कहाँ गलत हो जाता है हम क्या ही बताएं आपको, क्योंकि तीन से पूरा पूरा कटना था ना, तीन दूनी छः, तीन चौकू बारह हो गया, ठीक है, तो चौबीस प्लस का सात दशमलव पाँच, इकतीस दशमलव पाँच आंसर। अगला सवाल, अब यहाँ से समझो बात को, क्या समझना आपको, सोलह लोगों का एवरेज कितना था तीस, ठीक है, चौदह लोगों का एवरेज अट्ठाईस। अब दो लोग चले गए, अब यहाँ से समझो चले गए वो ठीक है, सोलह लोगों के पास तीस तीस तो होना ही चाहिए था, यानी कि उन दोनों लोगों के पास इतना तो रहा होगा, जिससे क्या हुआ होगा सबका एवरेज तीस मेंटेन रहा होगा। लेकिन ये चौदह लोगों के पास कम था, कितना, दो कम था, यानी कि चौदह लोगों में टोटल अट्ठाईस कम, इसकी भरपाई इन्हीं दो लोगों ने की होगी। तो अब यहाँ से तीस दूनी साठ प्लस का अट्ठाईस, यानी कि आठ हो गया, छः दो आठ हो गया, अट्ठासी हो गया। तो कह रहा था कि सबसे बड़े व्यक्ति की आयु क्या है। अब उन दोनों में क्या था, बड़े और छोटे में अंतर बयासी था, यानी कि इनमें बयासी हटा दो, यानी कि आठ से दो गया छः, यानी कि तीन तीन तो दोनों के पास रहा होगा आधा आधा। अब किसके पास बयासी ज़्यादा है उसको जोड़ दो, तो आठ तीन दो पाँच हो गया, यानी कि एक पचासी साल का है और एक तीन साल का है, ठीक है। अगला सवाल, अब ये तो बिल्कुल वाहियात सवाल है। अब यहाँ से देखो सबका एवरेज उन्नीस तो रहा होगा ना, यानी कि जो पांच संख्याएं हैं उन्होंने कुछ तो कुछ ना कुछ तो गड़बड़ किया है, यानी कि इतना तो उनके पास होना ही चाहिए था तभी एवरेज मेंटेन होता। लेकिन ये लोग जो चार थे वो कम ले आए, कितना, पांच कम ले आए, इसकी भरपाई इनको करनी पड़ेगी, कितने लोगों के, इतने लोगों के। अब ये तो सम हो गया इन पांच संख्याओं का, एवरेज निकालेंगे तो ये इससे कैंसिल, इससे कैंसिल, नौ चार तेरह, तेईस आंसर। अगला सवाल देखो, यहाँ पर बिक्री दी गई थी, छठवें दिन कितनी बिक्री करनी चाहिए ताकि पचासी सौ हो जाए। देखो इसमें या तो सक्सेसिव सक्सेसिव कह रहे हैं, या तो डेविएशन लगा दो, या तो आप ओरल इसी तरीके से निकाल लो तो ज़्यादा बेटर रहेगा जोड़ जाड़ के, क्योंकि नंबर आसान है। बाकी आपकी मर्जी है कि क्या करना है। छः पाँच ग्यारह, ग्यारह और आठ उन्नीस हो गया, उन्नीस और सात छब्बीस, छब्बीस और नौ तैंतीस हो गया, यानी कि तैंतीस हज़ार आ गए। अब कह रहा था दो तो दो और दो चार एक पाँच, यानी कि टोटल छः दिन का एवरेज दिया था। तो यहाँ से जीरो जीरो छः पंजे तीस हो गया, छः अट्ठे अड़तालीस और तीन इक्यावन हो गया, तो ग्यारह से तीन गया आठ बचा, चार से तीन गया एक। क्या बात है भाई, यहाँ पर पैंतीस आएगा, ठीक है। आज कैलकुलेशन बहुत गलती हुई है। <laughs> ग्यारह में से पाँच गया छः बचेगा, यानी कि सोलह हज़ार आंसर आ जाएगा। अगला सवाल करते हैं, माफ़ कीजिएगा। अब यहाँ से देखो बहुत आसान सवाल है, इसको देखो क्या है, नौ दूनी अठारह हो गया सम, अठारह से माइनस कर दो, सत्रह से आठ गया नौ बचा और दो से एक गया एक बचा। अब कितने लोग बचे, ये दो दो चले गए, तीन ही लोग बचे हैं, यानी कि तीन छक अठारह हो गया, तीन पंजे पंद्रह। अगला सवाल, अब देखो इसमें आसान सवाल है, जैसे मान लो कि पंद्रह सौ लोग हो गए, ठीक है, पंद्रह सौ लोग हो गए तो एवरेज में इतने की कमी हो गई। पहले कितने थी एवरेज, बारह सौ लोगों का एक्स था, तभी तो पाँच की कमी हो गई। अब ये तो टोटल सम आ गया, इनका गुणा करके सम आ गया, इन्हीं का तो डिफरेंस दिया गया था पाँच हज़ार रुपया, बस इतना सा सवाल था। जीरो से जीरो उठा दो, फिर पंद्रह एक्स और बारह एक्स डिफरेंस करेंगे तो तीन एक्स आ जाएगा, पचहत्तर इधर चला जाएगा, दो जीरो ये भी चले गए, तो पाँच हो गया और सात पाँच बारह हो जाएगा, तो एक्स बराबर कितना आ गया एक सौ पच्चीस बटे तीन। अब हमसे पूछा गया था प्रतिदिन मेज का मूल्य व्यय क्या है, मूल्य व्यय तो ये था, तो यानी कि बारह सौ का इसमें गुणा कर दो, आंसर आ जाएगा। तीन चौकू बारह हो गया, चार पंजे बीस हो गया, बारह चौक अड़तालीस दो पचास और दो जीरो और चिपका दो आंसर। अगला सवाल, अब देखो पहले बीस ओवर में इतने रन वो बना चुके थे, यानी कि बावन दूनी एक सौ चार रन बना चुके तीन सौ चवालीस में से, तो जीरो जीरो तीन में से क्या दो। अब उसे तीस ओवर में बनाना तो जितने रन बचे होते हैं उसी को डिवाइड कर दो, यानी कि उसे आठ रन प्रति ओवर बनाना होगा। ठीक है, देखो आसान सवाल भाई, पचपन वाले की जगह पे आया है कोई, यानी कि पचपन से तो ज्यादा लेके आए तभी क्या हो रहा है, बढ़ रहा है, तो पच्चीस छक्का डेढ़ सौ, डेढ़ सौ का जीरो तो चला गया, यानी कि पंद्रह और बढ़ा दो, यानी कि पचपन और पंद्रह कितना हो जाएगा, सत्तर हो जाएगा। अगला सवाल डिवीजन मेथड से लगा लो, या तो आप जोड़ के सीधा कर लो, दोनों तरीके आपके आसान है। मेरे हिसाब से जब भी बड़े नंबर हुआ करे उनको जोड़कर कर लिया करो, ज़्यादा फायदा रहेगा, क्योंकि क्या होता है ना, बड़े बड़े नंबर होते हैं उनमें कैलकुलेशन करने में दिक्कत होती है। तो मेरा यही करता, मैं यही करता हूँ कि जितने भी बड़े नंबर आते हैं उनको सबको जोड़ के गुणा करने में टाइम नहीं लगता है। अब बाई चांस घटाने में अगर मान लो ज़्यादा कहीं टाइम लग गया और उसके बाद कहीं गलत हो गया बाई चांस, पूरी मेहनत करनी पड़ेगी। और जो चीज़ हम बताते हैं जोड़ने के लिए उसमें क्या होता है, हमारा परफेक्शन होता है भाई, छोटे से वही चीज़ करते चले आ रहे हैं तो उसमें अच्छे से चीज़ें हो जाती हैं। तो मेरे हिसाब से आप इसको मल्टीप्लाई करके करेंगे, बाकी जो भी अपने मेथड से करता है वो करता रहेगा। ठीक है, चलो इसको खुद से करना आप लोग। अब यहाँ से देखो ये भी आसान है, क्योंकि देखो 2020 को पहले देखो, इसमें फरवरी की बात कर रहा है, यानी कि कितने दिन होंगे इसमें, उनतीस दिन होंगे। रीजन क्या है, ये लीप ईयर है हमारा, ये तो कैलेंडर में पड़े ही होंगे। उसके बाद यहाँ से एक चीज देखो, उनतीस दिन हो गए, उनतीस दिन का उन्होंने जो एवरेज था 120 दे रखा था और 15 दिन का 142 दे रखा था, और पंद्रह दिन का छियानवे, यानी कि इनको जोड़ेंगे तो ये तीस आ रहा, यानी कि ये नंबर कहीं ना कहीं इनमें क्या हुआ है, ओवरलैप हो गए। तो जो ओवरलैप होता है उसमें क्या करते हैं, जैसे नंबर आते हैं वैसे ही रखने पड़ते हैं। जैसे मान लो जो नंबर ओवरलैप हुआ होगा उसके पास 120 तो रहा होगा, तभी तो सबका एवरेज 120 आएगा, वरना तो दिक्कत होती है उसमें, या तो कम होता है या तो ज़्यादा होता है। तो देखो यहाँ से ये लोग कितना ज़्यादा लाए, बाईस ज़्यादा लेके आए, कितने लोगों में, पंद्रह लोगों में, यानी कि प्लस का हो रहा तो यहाँ पर प्लस का कर दो बाईस इंटू में पंद्रह, ठीक है। अब यहाँ से देखो ये लोग कम लेके आए, कितना लेके आए, दस से छः गया चार बचा, ग्यारह से नौ गया दो, कितने लोगों में, पंद्रह लोगों में, यानी कि जैसा आया इसको कर देते हैं। अगर ये नंबर इंक्लूड नहीं होता तो जो प्लस का आता है उसको मैनेज करने के लिए माइनस करते हैं और माइनस का आता है उसको मैनेज करने के लिए प्लस करते हैं, लेकिन यहाँ पर ओवरलैप हो रहे तो आपको इसी तरीके से लिखना पड़ेगा। तो यहाँ से देखो पंद्रह दूनी तीस हो गया, पंद्रह दूनी तीस और तीन तैंतीस हो गया, पंद्रह चौकू साठ हो गया, पंद्रह दूनी तीस और छः छत्तीस हो गया, यानी कि 120 प्लस में आए। इन दोनों का हम देखेंगे तो कितना आया, माइनस का तीस आया। इन दोनों का डिफरेंस कर देंगे कितना आ गया, नब्बे आ गया, यानी कि पंद्रह फरवरी को क्या रहा होगा, नब्बे रहा होगा, ठीक है। तो ये चीज ध्यान रखना, कभी भी ओवरलैप हो जाए तो प्लस वाला आता, जैसे ये देखो बढ़ा हुआ आया तो हमने प्लस लिख दिया, घटा हुआ आता तो उसको माइनस कर दो, ओवरलैप की कंडीशन में ये याद रखना। सात क्रमागत सम प्राकृतिक संख्याओं का औसत छत्तीस है तो पहली संख्या बताइए। देखो सम की बात कर रहा और कितनी है, सात, देखो छत्तीस हो गई तो इधर कितनी होगी, तीन, इधर कितनी होगी, तीन। अब अगली इससे माइनस दो, फिर माइनस दो, फिर माइनस दो, कितना हो रहा है, छह माइनस का हो रहा ना, तो सबसे पहली संख्या क्या रही होगी, तीस रही होगी, ठीक है। तो इस तरीके से इसको जल्दी से कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी। अब यहाँ से देखो ये भी आसान है, कह रहा था एक संख्या के 40 परसेंट और उसी संख्या के 33 परसेंट का औसत इतना है, तो कह रहा था उस संख्या के एक बटे पाँच में एक बटे चार में का औसत क्या होगा। देखो सिंपल सी संख्या हमने मानी क्या, सौ, चालीस परसेंट निकालते चालीस, तैतीस परसेंट निकालते तैतीस, इनको जोड़ते तो कितना आ जाता, तीन और सात, तिहत्तर आ जाता। अगर हम इनका एवरेज लिखते हैं इन दोनों नंबर का तो तिहत्तर बटे दो करना पड़ता, इसकी वैल्यू कितनी दी थी, तिहत्तर। अब वो कह रहा है इसी हंड्रेड का एक बटे पांच भाग कितना हो जाएगा, बीस हो जाएगा, एक बटे चार भाग कितना हो जाएगा, पच्चीस हो जाएगा। इनको जोड़ेंगे तो पांच हो गया, दो दो चार हो गया, यानी कि हम अगर एवरेज निकालते तो पैंतालीस बटे दो की वैल्यू हमको यहाँ से निकालनी पड़ती। तो यहाँ से सिंपल सी बात देखो कितना क्या हो रहा था, दो से दो तो कट ही जाना है, उस पर तो कोई फर्क नहीं पड़ना, तो दो को यहीं छोड़ दो, तिहत्तर बटे तिहत्तर कर दो, गुणे में पैंतालीस कर दो, यानी कि आंसर आ जाएगा हमारा फोर्टी फाइव। अगला सवाल।
अब देखो इस टाइप के सवाल तो काफी हो चुके हैं। कह रहा था साठ परसेंट लड़कियां हैं, यानी कि अस्सी का साठ परसेंट आठ छंग अड़तालीस हो गया, ये क्या हो गई, गर्ल्स हो गई। अब बच्चे कितने, अस्सी लोगों पे पहुंचना है, यानी कि चालीस में चालीस जोड़ते तो अस्सी मिलता, लेकिन उसमें आठ हमें कम भी करना पड़ेगा, यानी कि बत्तीस हमारे क्या रहे होंगे, ये लड़के रहे होंगे। पाँच परसेंट अधिक है, कह रहा था लड़कों का औसत वजन लड़कियों की तुलना में पाँच परसेंट अधिक है। पाँच परसेंट मतलब एक बटे हो गया बीस, यानी कि अगर लड़कियों का बीस एक्स है तो लड़कों का इक्कीस एक्स हो गया। अब यहाँ से क्या करते हैं, इतनी बड़ी कैलकुलेशन लेकर नहीं जाएंगे हम लोग, इसका रेशियो बनाएंगे। यानी कि आपने जो साठ परसेंट ये लिखा था ना, अगर साठ परसेंट लड़कियां तो चालीस परसेंट लड़के हो गए, यानी कि रेशियो बनाते दो तीन छः, दो दूनी चार, हम डायरेक्ट लिख सकते थे। लेकिन ऐसा होता इसलिए क्योंकि यहाँ पर देख लो आठ छंग अड़तालीस हो गया, आठ चौक बत्तीस, दो दूनी चार, दो तीन छः, सेम आ रहा। हम तीन और दो पर ही काम करेंगे, यानी कि हम सम निकालते तो बीस तिया साठ एक्स आता, इनका सम निकालते तो इक्कीस इक्कीस दूनी बयालीस एक्स आता, और बराबर में टोटल एवरेज इक्यावन दिया था, हमारे पास टोटल नंबर तीन दो पाँच हो गए, गुणे करना है, ठीक है, जोड़ेंगे तो दो हो गया, छः चार दस हो गया, बराबर में हो गया पाँच एकम पाँच, या तो करो मत क्योंकि हमने देख लिया इक्यावन का दो गुना होता है एक सौ दो, तो नीचे क्या आ जाएगा एक बटे दो गुणे में पाँच हो गया, ये x की वैल्यू आ गई। अब हमसे पूछा गया लड़कों का औसत, तो लड़कों का औसत क्या था इक्कीस एक्स, यानी कि इक्कीस गुणे पाँच बटे दो हो गया, इक्कीस पंजे एक सौ पाँच हो गया, बटे में दो, दो पंजे दस, दो दूनी चार, दो पंजे दस, आंसर। अगला सवाल कह रहा है चार अलग अलग संख्या है, पहली तीन संख्याओं का औसत चौथी संख्या का तीन गुना। देखो ए बी सी डी चार संख्याएं होंगी, कह रहा था पी पहली तीन संख्याओं का औसत, कह रहा था चौथी संख्या का तीन गुना है, बहुत बढ़िया बात। सभी चार संख्याओं का औसत पचपन है, यानी कि A plus B plus C plus का डी बराबर चार पंजे बीस, चार पंजे बीस और दो बाईस। हमने डायरेक्ट गुणा कर लिया, सम आ गया निकल के। अब हमें चाहिए क्या था, पहली तीन संख्याओं का औसत क्या होगा। अब यहाँ से देखो हमें क्या पता लगना चाहिए था, इसकी वैल्यू पता हो डी की, तभी तो कर पाओगे। यानी कि इन तीनों का अगर सम लिखते तो ये तीन ऊपर चला जाता, कितना आ जाता तीन त्रिका नौ डी आ जाता सम, तो नौ डी और एक एक इधर हो गया तो कितना हो गया टेन डी हो गया, बराबर दो सौ बीस हो गया, तो डी बराबर कितना हो गया बाईस आ गया बस। अब इससे हमें क्या करना है, दो सौ बीस माइनस का बाईस करना, बटे में तीन करना है, यहीं से खेल खत्म हो गया। यानी कि दस से दो गया तो आठ बचा, यहाँ पर एक बचा, ग्यारह से दो गया नौ बचा, एक बचा बटे में तीन, तीन छक अठारह, तीन छक अठारह यानी कि सिक्सटी सिक्स आंसर। अगला सवाल, अब यहाँ से देखो इसको देखो जो मिनट में दिया गया है इसको सेकंड में बना लो, रीजन क्या है, कैलकुलेशन थोड़ी आसान हो जाएगी। तो देखो इसको करेंगे 120 और ये कितना हो गया 130 हो गया, कितने लोगों का, सात लोगों का हो गया। अब यहाँ से देखो एक लोग का, एक लोग का कितना दिया था, यहाँ से साठ और चालीस सौ दे दिया था, यानी कि हंड्रेड मिनट में। अब हमारा सवाल कुल मिलाकर ये पहुंच गया, अगर सात लोगों का एवरेज ये है और एक लोग यानी कि हंड्रेड वाला चला जाए तो एवरेज क्या होगा। देखो एक लोग जो जा रहा है यानी कि छह लोग बचे हैं, उनके पास 130 तो बचना ही बचना चाहिए था, तभी तो मेंटेन इतना होगा। लेकिन ये एवरेज से कम लेके जा रहा, ज्यादा कम लेके जा रहा है, यानी कि एवरेज 130 से तो ज्यादा आएगा। अब कितना ज्यादा लेके जा रहा, 30 ज्यादा लेके जा रहा। अब यहाँ पर एक लोग है यानी कि 30 गुणे एक ज्यादा लेके जा रहा। अब बचे कितने लोग हैं, छह लोग, यानी कि छह लोगों में डिवाइड होगा, यानी कि एक लोगों में पांच ज्यादा हो जाएगा, यानी कि जोड़ देंगे तो हमारा एवरेज आएगा 135, यानी कि दो मिनट हो गए 120, 120 इससे हम हटा देंगे तो पाँच हो गया, तीन से दो गया एक हो गया, बचा कितना पंद्रह, यानी कि दो मिनट पंद्रह सेकंड आंसर आ गया। अगला सवाल, अब यहाँ से देखो ये तो आसान सवाल है, एवरेज इतना दिया, कह रहा था इसकी बजाय इसको रूप में गलत तरीके से पढ़ा गया था। तो यहाँ से देखो टोटल हम करके देखते हैं यहाँ पर है कितना, आठ सात पंद्रह हो गया, चार सात चार ग्यारह, और यहाँ पर कितना कर दिया गया, सात तीन दस हो गया, नौ और एक दस हो गया, यानी कि एवरेज को क्या कर दिया गया था, कम कर दिया गया था, यानी कि चौबीस से तो ज़्यादा एवरेज आएगा, यानी कि जो भी देख लिया करो थोड़ा ऑप्शन भी कट जाते हैं कभी कभी, ठीक है। तो अब चौबीस से तो ज़्यादा आएगा तो ये ऑप्शन हो सकता है, कभी नहीं हो सकता क्योंकि चौबीस तो ऑलरेडी दिया गया था। अगर यहाँ पर नंबर सेम आ जाते तब तो चौबीस हो सकता था, लेकिन दोनों अलग अलग आए हैं, तो यहाँ से कितना कम हो रहा है भाई, पंद्रह, यानी कि पंद्रह और कितने लोगों में बढ़ेगा, पचास में, तो पाँच या पंद्रह यानी कि पॉइंट थ्री बढ़ेगा, तो चौबीस दशमलव तीन आंसर। और कुछ भी मेहनत नहीं करनी पड़ी आपको, आपको अगर इतना निकाल लिया कि ये देखो इससे कम आ रहा है, यानी कि एवरेज बढ़ेगा, क्योंकि भाई एक्चुअल में तो ज़्यादा नंबर है, लेकिन उन्होंने क्या किया, बेवकूफ़ी दिखा के कम कर दिए, ठीक है। तो फिर यहाँ से समझ गए आपको कितनी मेहनत करनी पड़ती, कुछ नहीं। ऑप्शन इसीलिए कहते थोड़ा देख लिया करो। अब यहाँ से देखो पहले पूरे क्लास का एवरेज ये था, बाद में क्या हो गया, पंद्रह हो गया, यानी कि पॉइंट फाइव की कमी आई कितने पर, एक पर कमी आई। अब यहाँ पर देखो यहाँ पर कितनी कमी हो रही है, यानी कि पंद्रह दशमलव पाँच और चौदह दशमलव पाँच में कितने की कमी हो रही, एक की कमी हो रही, एक लोगों में। टोटल कितने लोग, पंद्रह लोग, यानी कि हमारे हिसाब से टोटल डिफरेंस पंद्रह आ रहा, तो पॉइंट फाइव की वैल्यू इतनी है, तो पंद्रह का डिफरेंस कितने पे आया होगा, ये हम यहाँ से निकाल लेंगे, पॉइंट हटा के जीरो कर दिया, यानी कि तीस लोग, मतलब इतने टोटल डिफरेंस हुआ वो तीस लोगों से आया होगा। अब तीस लोग तो टोटल हो गए, पंद्रह नए आए हैं, तो इनको हटा दो तो पुराने कितने रहे होंगे, पंद्रह लोग रहे होंगे। अगला सवाल, अब यहाँ से देखो तीसरी संख्या हमको निकालनी है। अब यहाँ पर देखो दो संख्या, दो संख्या, यहाँ पर पांच है, तो ओवरलैप नहीं हो रही ना, बिल्कुल समझ गए, क्योंकि इधर पांच है, इन दो दो संख्याओं को जोड़ोगे चार हो रही, यानी कि तीसरी संख्या बिल्कुल सेपरेट है। समझ गए बात को नहीं। अब यहाँ से एक चीज हम कर सकते हैं, सवाल हम कर सकते हैं कि पांच संख्याओं का एवरेज अठहत्तर है।
तो उनके पास तो अठहत्तर तो रहा होगा, तीसरी संख्या उसके पास अठहत्तर तो रहा होगा। अगर नहीं रहता तो एक चीज बताओ एवरेज मेंटेन कैसे होता, अठहत्तर तो रहा होगा। अब जो भी कम ज्यादा जिसकी वजह से हुआ होगा उसको हम करते हैं। तो अठहत्तर से इसमें देखो कितना डिफरेंस हो रहा, आठ से चार गया दो हो रहा, आठ से चार गया चार हो रहा, और सात से पांच गया दो हो रहा, ये हो रहा क्या कम हो रहा, तो पच्चीस दूनी सॉरी चौबीस दूनी अड़तालीस कम होगा। अब ये गुणा कर लो दो, चौबीस दूनी अड़तालीस कम हो गया, इसकी अड़तालीस की भरपाई करनी पड़ेगी, किनको करनी पड़ेगी, इनको। चलो भरपाई कर दी। मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया था अगर ओवरलैप हो रहे हैं तो अगर यहाँ माइनस आया तो माइनस, प्लस आता तो प्लस, लेकिन यहाँ ओवरलैप नहीं हो रही संख्या तो हमें माइनस आया तो उसकी भरपाई करनी पड़ेगी, तभी तो एवरेज मेंटेन कर पाओगे, नहीं तो मुंह देखते रहो फिर क्या। ठीक, अब यहाँ पर देखो ये अठहत्तर से कितना कम हो रहा है, तिरसठ, यानी कि आठ से तीन गया पाँच, सात से छह गया एक, ये एक लोगों में, दो लोगों में तीस कम हो रहा है, ठीक है, एवरेज से तो तीस कम हो रहा है, इसकी भी भरपाई किनको करनी पड़ेगी, तीसरे नंबर को, यानी कि जोड़ दो आठ आठ सोलह की छः, हासिल लगा एक हो गया, यानी कि आठ चार बारह, बारह तीन पंद्रह, वन फिफ्टी सिक्स हमारा तीसरा नंबर रहा होगा। अगला सवाल, यहाँ से देखो ये सवाल आप लोग खुद से करेंगे, सेम एज इट इज सवाल है, अभी आपने थोड़ी देर पहले लगाया। अच्छा यहाँ पर लड़कियों का पूछा गया था तो थोड़ा आंसर चेंज हो जाएगा, ठीक है, ध्यान रखना ये चीज, बाकी आप लोग कर लेना, आसान है, कर चुके हो, बार बार नहीं करवाया जाएगी कोई चीज। चार अलग अलग संख्याएं, पहली तीन संख्या देखो, ये भी सवाल आप लोग खुद से करेंगे, फिर से रिपीट हुए हैं मेरे हिसाब से। तो ये अगर हम इक्वेशन बना के दिखा दे रहे हैं, जैसे चार संख्याएं ए बी सी और डी हो गई, ठीक है, A plus B plus C, इनका एवरेज लिखते बराबर क्या हो गई, चौथी संख्या का तीन गुना, थ्री डी लिख लोगे। यहाँ से A plus B plus C बराबर कितना आ गया, तीन का नाइन डी आ गया। चारों संख्याओं का औसत दिया गया था, अगर हम चारों संख्याओं का एवरेज निकालते तो क्या आता, 220 आता। अब यहाँ से देखो इसकी वैल्यू रखोगे 90, यानी कि 10 डी हो गया, अब तो पूरा हो ही गया, चलो करवा देते हैं, ये 22 हो गया। अब इसको यहाँ से हटा दो क्योंकि पहली तीन का पूछा गया था, यानी कि 220 से अगर 20 हटाते तो कितना आता, 200, 200 से 2 और कम कर दो यानी कि 198, यहाँ से 200 माइनस कर दिया, संख्याएं बची तीन हो गया, तीन छह अठारह, तीन छह अठारह, यानी कि योग पूछा था तो योग तो यही आंसर है ना, हम कहें एवरेज पूछा है। अच्छा पिछले सवाल में एवरेज पूछा था, ठीक है, चलो फिर अगला सवाल करते हैं। यहाँ से देखो एक कक्षा में 40 विद्यार्थियों का औसत 60 किलोग्राम है, 10 नए विद्यार्थी कक्षा में शामिल होते हैं, औसत भार चौसठ किलोग्राम। यदि नए विद्यार्थी में से 5 का औसत भार इतना है तो शेष 5 नए छात्रों का औसत वजन कितना होगा। अब देखो आपको सारे नंबर बिल्कुल इजी दिख रहे हैं, कोई कैलकुलेशन में दिक्कत नहीं है, तो इसको डायरेक्ट करो। छह चौक चौबीस सौ हो गया, अब यहाँ से अगर हम देखते तो चालीस और दस पचास लोग हो गए, पचास का एवरेज कितना हो गया, चौंसठ हो गया, यानी कि जीरो पाँच चौको बीस हो गया, पाँच छक्का तीस हो दो बत्तीस हो गया। इनका सम करेंगे तो पाँच दूनी दस हो गया, पाँच सत्ते पैंतीस एक छत्तीस हो गया। इनका डिफरेंस करेंगे आठ सौ आ गया। अब कह रहा था शेष पांच लोगों को, यानी कि ये पांच लोग हटा देते हैं हम इससे, यानी कि जीरो दस से छः गया चार हो गया, सात से तीन गया चार हो गया, यानी कि चार सौ चालीस बटे पांच लोग बचे थे, पाँच अट्ठे चालीस, पाँच अट्ठे चालीस, ठीक है। जब तक आप डेविएशन मेथड लगा बनाएंगे ना तब तक आंसर आ जाएगा, ठीक है, नहीं तो ट्राई करके देख लेना आप। देखो कह रहा था A plus B plus C का एवरेज डी से आठ कम है। फिर कह रहा था A plus B plus C D का एवरेज दिया गया था, यानी कि यहाँ से डायरेक्ट लिखते हैं A plus B plus C plus D बराबर चार दूनी आठ, चार चौको सोलह, सम लिख लिया हमने यहाँ से। अब हमें चाहिए क्या, थ्री डी और डी, यानी कि कुल मिलाकर हमको किसकी वैल्यू चाहिए, डी की वैल्यू चाहिए। तो देखो सिंपल सी बात है, ए बी सी की वैल्यू यहाँ से निकाल लेंगे, एक सौ अड़सठ माइनस का क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। वैल्यू पुट कर दो भाई, वन सिक्सटी एट माइनस का डी और बराबर में तीन का गुणा इधर कर दे रहे हैं, थ्री डी और आठ तीन चौबीस, ठीक है। अब यहाँ से एक सौ अड़सठ माइनस का चौबीस है, प्लस हो जाएगा ट्वेंटी फोर, बराबर हो गया फोर डी, ठीक है। चार छंग चौबीस हो गया, चार चौकू सोलह, चार दूनी आठ हो गया, यानी कि डी बराबर कितना आ गया, फोर्टी एट, ठीक है। अब यहाँ से देखो, यहाँ रखेंगे फोर्टी एट इंटू में थ्री माइनस का टू प्लस में डी की वैल्यू कितनी है फोर्टी एट प्लस का फाइव अपॉन में क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से देखो जो भी कट रहा है पहले तो उसको हम काट लेते हैं, यानी कि दो दूनी चार, दो चौकू आठ हो गया, दो से दो कट गया, दो दूनी चार, दो चौकू आठ हो गया, इधर हो गया वन पॉइंट फाइव, यानी कि टू पॉइंट फाइव होगा, ठीक है। अब यहाँ से देखो चौबीस तिया बहत्तर, बहत्तर से एक जाएगा इकहत्तर, इकहत्तर में प्लस चौबीस प्लस में टू पॉइंट फाइव हो गया, यानी कि पॉइंट फाइव तो आना ही आना है, चार एक पाँच दो सात हो गया और फिर सात तो नौ हो गया, यानी कि नाइन्टी सेवन पॉइंट फाइव आंसर। अगला सवाल, ये देखो इस टाइप का सवाल कर चुके हैं। यहाँ से देखो ये टोटल एवरेज में कितना फर्क फर्क पड़ा, पाँच से तीन गया तो यानी कि पॉइंट टू का फर्क पड़ता है एक में, एवरेज का मतलब प्रत्येक होता है, तो पॉइंट टू का फर्क पड़ा एक में। अब यहाँ से एक चीज देखो कितना बढ़ रहा है, यानी कि इनमें इनमें कितना डिफरेंस है, इनका इससे कितना डिफरेंस है, इनका इतना किसमें। तो देखो अट्ठावन है, इधर उनचास है, अट्ठावन से अगर हम क्या करते हैं घटाते हैं तो ये आ जाएगा नाइन पॉइंट फाइव, ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं है, हाँ ठीक है। अब इक्यावन वाला डिफरेंस करेंगे तो आठ से एक गया कितना बचा सेवन पॉइंट फाइव, चौवन वाला देखते हैं तो कितना बचेगा फोर पॉइंट फाइव, ठीक है। सिक्सटी एट वाला देखो प्लस का हो रहा है, ये सारे क्या हो रहे थे माइनस के हो रहे थे, सिक्सटी एट वाला प्लस हो रहा था, यानी कि उसको हम घटाएंगे तो पॉइंट फाइव देंगे और सात से यानी कि सत्रह से आठ गया तो नौ बचा, ये प्लस का आया, यानी कि ये तो कैंसिल आउट हो गया, यानी कि डिफरेंस हमारा कितना बन रहा है सात चार ग्यारह एक बारह का, तो बारह लोगों का डिफरेंस कितने लोगों में बनेगा तो एक बटे पॉइंट टू गुणे में बारह, तो ये पॉइंट हटाएंगे जीरो हो गया, इधर दो छक्के बारह, यानी कि साठ लोगों में डिफरेंस बना है। नए कितने आ गए चार, इन चार को यहाँ से हटा देंगे तो कितने लोग हो गए छप्पन लोग बने होंगे। अगला सवाल, ये भी देखो ये सवाल हो चुका है। देखो क्या कह रहा था, तीन कोई पूर्णांक है, ठीक है, कह रहा था किन्हीं दो के औसत को तीसरे में जोड़ दिया जाता है, किन्हीं दो के औसत को तीसरे में जोड़ दिया जाता है, तो एक सौ इक्यासी आएगा। फिर यहाँ से करेंगे b plus c by two plus का ए कर दो तो कितना आ गया वन सेवेंटी टू। फिर यहाँ से रह कौन गया है, ए और सी रह गया है, बाई टू कर दो प्लस का बी कर दो, बराबर में हो गया वन सिक्सटी, ठीक है। अब यहाँ से देखो अगर एलसीएम टू ले लेते तो दो यहाँ पर आ जाता, यहाँ से करते तो ये टू यहाँ पर आ गया, यहाँ से लेते तो ये टू यहाँ पर आ गया। ये तो चीज़ समझ गए होंगे आप लोग। अब अगर इनको जोड़ते तो देखो ए टू ए और फिर ए, यानी कि फोर आया, यानी कि फोर ए प्लस का बी प्लस का सी और बराबर में आ जाता टू वन एट्टी वन प्लस का वन सेवेंटी टू प्लस का वन सिक्सटी आ जाता, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ से देखो दो दूनी तो चार हो गया, बाकी जोड़ के देखते हैं अगर कुछ बनता है। क्या करना था, दिए गए पूर्णांकों का औसत, ये यानी कि हमें क्या करना है, पहले तो दो से दोनों में डिवाइड कर दो। रीजन क्या है, अब ये संख्या देखो दो से दो काट दी तो a plus b plus c का सम आ गया। अब हमें एवरेज चाहिए तो हमें तीन से डिवाइड करना पड़ेगा, तो तीन से दोनों तरफ डिवाइड कर दिया। अब हम इनको देखते हैं, जो भी हमारा आंसर आएगा उनको हम रखते हैं, यानी कि दो और एक तीन हो गया, जोड़ के हम इधर लिख रहे हैं, ठीक है। आठ सात पंद्रह, पंद्रह और छः कितना हो गया इक्कीस, दो और एक तीन, एक चार, एक पाँच हो गया, और बटे में कितना है छः है, यानी कि यहाँ से करेंगे छः छः अड़तालीस बचा तीन, छः पंजे तीस, छः पंजे तीस, यानी कि एट्टी फाइव पॉइंट फाइव। अगला सवाल, अब ये तो आसान है, तीस लड़कों का कुल वजन इतना दिया गया था, ठीक है, और कह रहा था बीस लड़कियों का औसत वजन से पाँच किलो अधिक है। तो यहाँ से देखो अगर मान लो इनका सम हमें लड़कों का दिया गया था इतना, इनका एवरेज अगर हम करते तो इस तरीके से करते, फिर लड़कियों का एवरेज अगर हम निकालते तो गर्ल्स लिख लो, गर्ल्स अपॉन ट्वेंटी, और कह रहा था इनके औसत वजन से पाँच किलो अधिक है, यानी कि इनसे पाँच किलो ये अधिक हो गया, ऐसे ही तो बनेगी चीजें। फिर यहाँ से करेंगे वन जीरो फाइव जीरो अपॉन में तीस बराबर में जी प्लस का सौ अपॉन में ट्वेंटी, तो ये जीरो से जीरो कट गया, तीन त्रिका नौ, तीन पंजे पंद्रह हो गया, पैंतीस दूनी सत्तर हो गया और सात सौ हो गया, माइनस का सौ करेंगे तो ये जी आ जाएगा। सात सौ में से देखो क्या किया हमने, घटा दिया तो छः सौ के जी आंसर आ जाएगा। अगला सवाल, अब यहाँ से रेशियो बनाना पड़ेगा, पहली संख्या दूसरी संख्या की दो बटे तीन है, यानी कि पहली संख्या दूसरी संख्या की दो बटे तीन है, दूसरी संख्या तीसरी संख्या की तीन बटे चार है, दूसरी संख्या तीसरी संख्या की तीन बटे चार है, ठीक है। अब यहाँ पर दूसरी संख्या तो सेम है तो कोई दिक्कत नहीं, रेशियो हमारा दो तीन चार, चार तीन सात दो नौ हो गया, नौ बटे तीन, क्योंकि एवरेज चाहिए तो तीन की वैल्यू हमको तीस दे दी थी, हमसे पूछा क्या गया था पहली संख्या यानी कि दो बराबर, यानी कि दो बराबर बीस आ जाएगा।
अगला सवाल, अब यहाँ से देखो प्रतिशत में उसका औसत अंक निकालना, तो देखो पहले तो प्रतिशत सबके बनाने पड़ेंगे, 200 गुणे 100 इस तरीके से चलेगी चीजें, ठीक है। ये तो कट गया, यहाँ से करेंगे दो ने में अठारह हो गया, दो सत्ते चौदह, दो पंजे दस। इसी तरीके से 180 में से 133 लिए, यानी कि 133 बटे 180 गुणे में 100 करना पड़ेगा। यहाँ लिए एक सौ तिरपन बटे एक सौ साठ गुणे में 100, ठीक है। तो जीरो से तो जीरो कट गया, दो ने में अठारह हो गया, दो पंजे दस हो गया, तीन तीन छः और एक सात हो रहा है, यानी कि नौ से तो कटना नहीं है। इधर देखते हैं पाँच तीन आठ एक नौ, इधर जीरो से जीरो काटो, दो पंजे दस हो गया, दो अट्ठे सोलह हो गया, ठीक है। चलो फिर करते हैं जो भी होता है, क्या करोगे। पाँच तीन पंद्रह हो गया, पाँच तीन तेरह पंजे पैंसठ और एक छियासठ बटे छः छः बारह पाँच सत्रह, अभी भी नहीं कट रहा। पाँच तीन पंद्रह हो गया और पंद्रह पना पचहत्तर और एक छिहत्तर बटे आठ हो गया। अब इनको भाग करेंगे तो नौ सत्ते तिरसठ हो गया, बचा कितना चार, नौ पन्ना पैंतालीस, तीन बचा था ना, नौ चौक छत्तीस होगा, उससे भी कम आएगा। चलो इतना ही लिख लो, ठीक है, सेवन फोर लिख लो। यहाँ से करते हैं तो आठ ने बहत्तर हो जाएगा, चार बच गया, आठ पन्ना चालीस कर लो, नाइन्टी फाइव कर लो। देखते हैं अगर यहाँ से आ जाता है ऐसे तो ठीक है। सात चार ग्यारह, ग्यारह पाँच सोलह एक छः, यहाँ से लगा एक दस सात सत्रह, सत्रह नौ छब्बीस हो गया, बटे में तीन करना पड़ेगा, तीन अट्ठे चौबीस, दो बच गया, तीन अट्ठे चौबीस हो गया और तीन अट्ठे चौबीस हो गया, बचा दो हो गया। फिर यहाँ से करेंगे तीन अट्ठे चौबीस, यानी कि एट्टी एट पॉइंट एट के समथिंग। देखो कुछ दिख रहा है क्या, एक ही नंबर दिख रहा है केवल एट्टी नाइन पॉइंट वन, ठीक है, क्योंकि उधर ही तरफ इंक्लाइंड हो रहा है। अभी हम कुछ नंबर छोड़ के भी आए थे, उससे भी कम हो जाता। चलो कोई बात नहीं। आप यहाँ से देखो इनकी जगह पे आ रही ना, इनका एवरेज देखो पहले आठ पाँच तेरह हो गया, तेरह और नौ कितना हो जाएगा बाईस, फिर तीन दो पाँच चार नौ नौ चार तेरह हो गया, बटे करेंगे तीन, तो तीन चौकू बारह, तीन चौकू बारह, यानी कि ये इनसे तो ज्यादा होंगी, क्योंकि इनके आने से क्या हुआ, महिलाओं के आने से एवरेज बढ़ गया है। तो कितना बढ़ा है, दस तिया तीस बढ़ा है, यानी कि तीस जोड़ देंगे तो एक लोगों में हमें चेक करना पड़ेगा, तो डिवाइड तीन, तो यहाँ से एवरेज निकाल लेना, अगर सब निकालते तो हम गुणा करके करना पड़ता, तो चवालीस में दस जोड़ दिया तो कितना हो जाएगा फिफ्टी फोर। अगला सवाल, एन क्रमागत सम संख्याओं को सूचीबद्ध करते समय औसत निर्धारित करने के लिए गलती से अंतिम संख्या को अगली संख्या से बदल दिया गया और इस तरह औसत वांछित मान से इतना अधिक हो गया, एन का मान क्या होगा। देखो सवाल तो अच्छा है, लेकिन एक चीज समझो, ऐसे नंबर लिखे होंगे, पता नहीं कितने होंगे, ये तो कह नहीं रहा, एन होगा, यानी कि ये कोई एनवा नंबर होगा। अगर इसमें हम विषम संख्या जोड़ेंगे तो हमें एक जोड़ना पड़ेगा, तो अगली विषम संख्या आ जाएगी।
समझने की कोशिश करना। तो ये सारी क्या लिखी है, सम संख्याएं। ऐसे ही करके यहाँ से लेके यहाँ तक सम संख्याएं लिखी हैं। अगर हम इन दोनों का डिफरेंस करते तो संख्याओं का डिफरेंस एक आता। अगर एवरेज का डिफरेंस करेंगे तो कितनी संख्याएं थी, एन थी, तो इसको एन से हम डिवाइड कर देंगे। भाई क्या कह रहा था, गलती से अंतिम संख्या को अगली विषम संख्या से बदल दिया गया, यानी कि नंबर पहले भी एन थे और बाद में भी एन है, यानी कि हमारे हिसाब से अगर सब में डिफरेंस देखते तो ये आया, और वैसे एवरेज में डिफरेंस वन अपान एन आया, यानी कि वन अपान एन बराबर दे दिया zero point zero one two five. अगर हम यहाँ से एन बराबर निकालते तो एक बटे वन टू फाइव, ऊपर क्या जीरो पहुंच जाएंगे चार, क्योंकि पॉइंट के बाद चार नंबर है, दो तीन एक चार, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, पच्चीस चौकू सौ हो गया, यानी कि एन बराबर कितना आया, चार सौ नहीं आया, अभी कटेगा भाई, हम कहें ऑप्शन में तो चार सौ दिख नहीं रहा। एक संख्या और उसके व्युत्क्रम का औसत इतना है। देखो एक संख्या और उसके व्युत्क्रम का औसत कितना है, वन है। तो कह रहा था इसके वर्ग और घन और चौथी घात का औसत क्या होगा, तो यहां से करेंगे x plus one upon x बराबर कितना हो गया, दो हो गया, यानी कि x बराबर क्या आ गया, वन आ गया। तो आंसर क्या होगा भाई, इसके वर्ग वन आएगा, इसका घन वन आएगा, इसकी चौथी घात वन आएगी, और इनका औसत बताना तो यानी कि बटे तीन, यानी कि यहाँ से करेंगे तीन बटे तीन, आंसर वन। अगला सवाल, अब यहाँ से देखो टोटल का पूछा था, गुणा करके करना चाहते हो वो भी ठीक है, नहीं करना चाहते तो वो भी ठीक है। हमने मान लिया कि पूरी क्या औसत तीन सौ है, बात खत्म। यहाँ से देखो ये 300 से कितना कम है, 25 कम है, यानी कि टोटल 24 लोगों में देख लेंगे कितना कम है, चौबीस पंजे एक सौ पच्चीस, चौबीस दूनी अड़तालीस और बारह साठ, इतना कम हो गया। ये देखो 300 से कितना ज्यादा है, प्लस का 25 ज्यादा है, गुणा कर देंगे 16, यानी कि 16 पंजे अस्सी हो गया, 16 दूनी बत्तीस हो गया, बत्तीस और आठ चालीस, यानी कि 400 ज्यादा हो गया। तो 600 और 400 में देखते हैं कितना हो, 200 कम होगा, यानी कि एवरेज में कमी तो आएगी। तो यहाँ पर टोटल लोग कितने हो गए, 24 और 16 कितने हो जाएंगे, 40। तो 40 इसमें भाग कर दो, यानी कि चार छंग चौबीस, यानी कि 300 से 6 कम आएगा। 300 से 6 कम दिख ही नहीं रहा कहीं ऑप्शन में, कहीं गलत कर दिए हो। अच्छा कैलकुलेशन, चार पंजे बीस, पाँच कम होगा, ठीक है, दो सौ पचानवे। अगला सवाल करते हैं। अब यहाँ से देखो टोटल बड़े बड़े नंबर लिखें, डायरेक्ट लिखो तीस हजार लिखो, चार का करेंगे तो जीरो आ जाएगा, जीरो चार पंजे बीस आ जाएगा, हासिल लगा दो हो जाएगा, बारह चौक अड़तालीस और दो पचास हो गया। नेक्स्ट तेरह पाँच सौ है, तेरह पाँच सौ में पाँच का कर दो, यानी कि जीरो जीरो पचास पच्चीस, तेरह पंजे पैंसठ दो सड़सठ हो गया, जीरो जीरो पाँच सात छः पाँच ग्यारह और तीन चौदह हो गया। आप इसमें बचत बत्तीस पाँच सौ, बत्तीस पाँच सौ, जीरो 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 सात दो नौ हो गया, चार तीन सात हो गया, एक हो गया।
यहाँ पर जीरो करो, ठीक है। गलतियाँ बहुत हो रही हैं आजकल वीडियो में, पता नहीं क्यों, ठीक है, माफ़ कीजिएगा। जीरो पाँच पाँच दस की जीरो, हासिल लगा एक, आठ दो दस की जीरो, हासिल लगा एक हो गया, पाँच तीन आठ हो गया, बटे बटे कर दो क्या बारह, क्योंकि मैं मंथली निकालना, बारह कम बारह, बारह पंजे साठ, पंद्रह लिखा है, आंसर लगा दो। अगला सवाल, अब तो बहुत सवाल हो चुके हैं, रिपीटेशन वाले खत्म करते हैं क्या। चलो एक सवाल इस टाइप का मैं और बता रहा हूँ। सात लड़कियां हो गई तो कितने लड़के हो जाएंगे, तीन, यानी कि ये गर्ल्स हो गई, ये बॉयज हो गए। कह रहा था परीक्षा में लड़कियों का औसत अंक लड़कों की तुलना में बीस परसेंट अधिक है, यानी कि बीस पंजे सौ, यानी कि लड़कों का अगर फाइव एक्स है, ये तो लड़कियां हैं ना, फाइव एक्स है तो इनका सिक्स एक्स, यहाँ से करेंगे सात छक्का बयालीस एक्स हो गया, पाँच दिया पंद्रह एक्स हो गया, ये इनका सम करेंगे तो टोटल सत्तावन था, हमारे हिसाब से नंबर कितने थे, सात तीन दस थे, तो यहाँ से जोड़ेंगे पाँच दो सात हो गया, चार एक पाँच हो गया, सत्तावन एक्स बराबर सत्तावन इंटू दस हो गया, सत्तावन से सत्तावन कैंसिल, पूछा था लड़कों का औसत, यानी कि पाँच का गुणा कर दो पचास आंसर। अगला सवाल, यहाँ से देखो आसान है, पांच दोस्तों का औसत इतना है तो सोहम अपने पांच दोस्तों का औसत से तीन ज्यादा, देखो पांच फ्रेंड थे उसके, उसका एवरेज एक्स मान लेते हैं तो सोहम का क्या होगा, एक्स प्लस का थ्री होगा। इनका अगर सम लिखते तो फाइव एक्स हो गया, यानी कि हमें पता है फाइव एक्स प्लस का एक्स प्लस का थ्री बराबर हो गया forty eight point five into six, sum के बराबर कर लिया। तो यहाँ से करेंगे पाँच एक छः, तीन का हम भाग कर दे रहे हैं इधर भी और इधर भी, ठीक है, समझ में आ जाएगा क्यों किया। तो टू एक्स प्लस का वन बराबर हो गया तीन दूनी छः हो गया, क्योंकि तीन से कट रहा था तो हमने इसको काट लिया और कोई रीजन थोड़ी ना, अड़तालीस दूनी छियानवे एक सत्तानवे हो गया, वन इधर आएगा तो ये क्या बन गया, छियानवे बन गया, ठीक है। तो यहाँ से करेंगे x बराबर फोर्टी एट, हमें सोवन का चाहिए तो अड़तालीस में तीन जोड़ दो आंसर। अगला सवाल, ये देखो आसान सवाल है, देखो छोड़ के जा रहे हैं लोग, जाने दो भैया। देखो ये कितना लेके जा रहा है, ये एवरेज से सोलह कम, ये तेरह कम लेके जा रहा है, ये पाँच कम लेके जा रहा है, ये दो ज्यादा, इनका डिफरेंस करेंगे माइनस का तीन कम लेके जा रहा है, यानी कि यहाँ से देखो जोड़ेंगे तो छः तीन नौ तीन बारह, यानी कि तेरह तीन सोलह दूनी बत्तीस, माइनस का बत्तीस हो रहा है, यानी कि वो एवरेज से इतना तो कम लेके जा रहे हैं, यानी कि ये तो हम कंफर्म हो गए एक सौ सत्तर से प्लस आएगा आंसर, यानी कि एक कट गया और दो कट गए, ठीक है, इन दोनों से तो ज्यादा आएगा। अब यहाँ से देख लेते एक लोगों में कितना, आठ चौक बत्तीस, यानी कि प्लस का चार, भाई वो टोटल चार कम लेके जा रहे, वही चार यहाँ से बढ़ जाएगा क्योंकि ऑलरेडी उनके पास एवरेज से कम था। अगला देखते हैं, ये तो आसान सवाल है ना, पहले पचास और अंतिम छब्बीस, यानी कि छिहत्तर हो गए, यानी कि उसी में इंक्लूड है नंबर, तो जैसा आएगा वैसा आंसर। पैंतालीस तो उसके पास होगा ही। यहाँ से देखो ये कितना कम हो रहा, तीन कम हो रहा, पाँच तिया पंद्रह, यानी कि डेढ़ सौ, यानी कि माइनस का आया तो माइनस का लिखो। ये बावन प्लस का हो रहा है कि माइनस का, पैंतालीस से सात ज्यादा हो रहा है, यानी कि प्लस का साइन आएगा, और कितना ज्यादा हो रहा है, सात ज्यादा हो रहा है, यानी कि छब्बीस गुणे सात हो गया, यानी कि एक सौ बयासी आ जाएगा, यानी कि यहाँ पर लिख ही लो ना डायरेक्ट एक सौ बयासी। तो इनका डिफरेंस क्या, दो आठ से पाँच गया तीन, और वो भी किसका आया, प्लस का। पैंतालीस में जोड़ देंगे तो पाँच दो सात हो गया, चार तीन सात। अगला सवाल।
ए का एक बटे चार, बी का एक बटे तीन का औसत इतना है, तो ए का एक बटे दो, बी का एक बटे दो का औसत नौ है, तो टू ए और थ्री बी का मान बताना। देखो सिंपल सवाल है एकदम, एक बटे चार, बी का एक बटे तीन बराबर क्या है पाँच। देखो ऐसे सवालों में कोई ट्रिक तो लग नहीं पाती, सिंपल सी चीज़ें होती हैं और करोगे भी क्या, इसके अलावा कोई ऑप्शन तो होता नहीं है। फोर बी बराबर इधर हो जाएगा एक सौ बीस, चार तीन बारह दूनी चौबीस, चौबीस पंजे एक सौ बीस। अब यहाँ से करेंगे एक बटे दो ए का भी हो रहा है, यानी कि ए प्लस का बी बटे में दो हो गया, एवरेज निकालेंगे तो दो और डिवाइड बराबर नौ, यानी कि ए प्लस बी बराबर कितना आ गया छत्तीस आ गया। अब यहाँ से किसी की भी एक की वैल्यू पुट कर लो, यानी कि हम यहाँ से बी की वैल्यू अगर रखते हैं, ए की वैल्यू रख लो, ठीक है, ए की वैल्यू रख लेते हैं छत्तीस माइनस बी, यानी कि तीन छत्तीस माइनस का बी प्लस का फोर बी बराबर हो गया एक, ठीक है। तो छत्तीस तिया एक सौ आठ हो गया, माइनस का थ्री बी और प्लस का बी यानी कि प्लस का बी हो जाएगा इधर एक सौ बीस, यानी कि बी बराबर इधर चला जाएगा तो ये बारह दे देगा हमको, ठीक है। क्या आ गया बारह आ गया। अब यहाँ से देखो इधर करेंगे तो ए बराबर चौबीस आ गया, तो चौबीस दूनी अड़तालीस हो गया, प्लस का बारह तीन छत्तीस हो गया, आठ छः चौदह की चार हाथ से लगा एक पाँच तीन आठ हो गया, बटे दो कर देंगे, दो चौकू आठ, दो दूनी चार, बयालीस आंसर। अगला सवाल, चार क्रमागत विषम संख्याओं का औसत इतना है तो बी और सी का औसत सेम होगा, कोई सोचने वाली बात ही नहीं। जैसे आठ अठारह है, इधर दो संख्या ले लो, इधर दो संख्या ले लो, यहाँ पर विषम संख्या क्या होगी सत्रह होगी, यहाँ पर क्या होगी पंद्रह होगी, यहाँ पर विषम संख्या उन्नीस होगी, यहाँ पर इक्कीस होगी। अब ये बताओ ये नंबर बीच में लिखा है तो एवरेज इन दोनों का क्या होगा अठारह होगा, नहीं तो जोड़ के कर लेना। ये तो बहुत सवाल हो चुके हैं, सत्तर की जगह नया आ गया, एवरेज कम हो रहा है, यानी कि वो कम लेके आया होगा सत्तर के वजन से, पच्चीस छक्का डेढ़ सौ यानी कि पंद्रह कम लेके आया, आंसर लगा दो पचपन। अगला सवाल, अब इस सवाल को कुछ नहीं करना आपको, देखो ट्रिक अगर डिवीजन मेथड लगाना लगाते रहो, मेरा सिंपल सा रूल है, बड़े नंबर आ जाएं आप उसको तुरंत जोड़ के कर दो। रीजन क्या है भैया, इतनी बार आप डिवीजन करेंगे ना, बार बार घटाएंगे तो कहीं ना कहीं गलत होने के चांस ज़्यादा हैं, तो डायरेक्ट उनको एक को जोड़कर और डायरेक्ट भाग कर लो, ठीक है। ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ज़्यादा आप अगर उसके चक्कर में रहोगे, अगर स्मार्ट गिरी दिखाओगे तो हो सकता है गलत हो गया, फिर क्या करोगे। या तो आप कैलकुलेशन में बहुत मारे हैं तो भैया वेल एंड गुड, आप जा सकते हैं, बिल्कुल मैं मना नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। चलो ये सवाल आपका रिपीटेशन वाला है, बिल्कुल सिंपल है, दो तीन संख्याएं लिखोगे तो ये इस तरीके से अभी करवा चुके हैं, ठीक है। तो अब बार बार अब बहुत सवाल हो चुके हैं, अब उसको रिपीट मत करवाओ, तो ये आपके लिए और मेरे लिए भी अच्छा होगा क्योंकि जल्दी से कवर भी हो जाएगा हम लोगों का। फिर क्या हो गया, बी रह गया था, यानी कि बी इधर लिख लो, A plus C by two और बराबर क्या हो गया वन थर्टी टू। इसको सॉल्व करना है बस। अगला सवाल करते हैं। अब यहाँ से देखो लड़कियों की संख्या उनतालीस, यानी कि तेरह गुणे तीन का मल्टीपल हमें चेक करना था बस, इसके अलावा कोई ऑप्शन ही नहीं था। ये कैंसिल हो गया, ठीक है। तीन का मल्टीपल एक ये हो रहा था, ये एक तेरह का कौन सा हो रहा, केवल ए ऑप्शन।
अब यहाँ से देखो बिल्कुल सिंपल सवाल है, इस टाइप के बहुत सवाल हो चुके थे, ठीक है। ए और बी चालीस परसेंट अधिक है, यानी कि चालीस परसेंट को लिख सकते हैं दो बटे पाँच, यानी कि ये अगर पाँच है तो ये कितने हो गए, सात हो गए। बी में छात्रों का औसत अंक ए में छात्रों की तुलना में पचास परसेंट अधिक है, तो अगर ये x है यानी कि टू एक्स है तो ये थ्री एक्स हो जाएगा, पचास परसेंट आधा एक्स्ट्रा कर दिया, इन दोनों का गुणा करेंगे, सात पाँच बारह का गुणा इसमें अट्ठावन में करके बराबर करते हैं, आपको पता है, ठीक है। और फिर भी अगर किसी को कोई दिक्कत आती है तो आपके पास कॉन्टैक्ट नंबर है nine nine one nine two nine three nine seven seven. अगला सवाल करते हैं, ये भी बिल्कुल सेम सवाल है, कोई दिक्कत नहीं, आप खुद से करेंगे। अच्छा ठीक है, थोड़ा सा नया है, चलो करवा देते हैं। पाँच और सात हो गया। अंग्रेज में लड़कों का औसत स्कोर अड़तालीस है, लड़कियों का औसत स्कोर लड़कों की तुलना में पच्चीस परसेंट अधिक है, तो पच्चीस परसेंट मतलब क्या हो गया, एक बटे चार हो गया। ये यानी कि ये क्या हो गए थे, पहले तो देखो बॉयज लिखो, ये गर्ल्स लिखो, यानी कि ये फोर एक्स है तो ये कितना है, फाइव एक्स है। हमें किसका दिया गया था, लड़कों का, यानी कि पाँच चौको बीस एक्स बराबर कितना हो गया, या तो ऐसे ही एवरेज ही लिख लेते, चार एक्स बराबर अड़तालीस हो गया। फिर एक्स बराबर कितना हो जाएगा, चार एकम चार, चार दूनी आठ, ठीक है। तो इधर कितना हो जाएगा, बारह पंजे साठ, यानी कि सात लोगों का एवरेज साठ हो गया, पांच लोगों का एवरेज अड़तालीस हो गया। तो पूछ रहा था कि पूरी कक्षा का औसत क्या होगा, यहाँ से कुछ भी मान लो आप, पचास मान लो, तो ये दो कम हो गया, ये प्लस का दस, यानी कि ये सत्तर हो गया, ये पाँच दूनी दस हो गया, यानी कि साठ प्लस का आ रहा, बारह लोगों में बांटना है, बारह पंजे साठ, तो पचास में पाँच जोड़ देंगे, पचपन आंसर। उसने दो सवालों को एक में इंक्लूड कर दिया। यहाँ से तो इसको हम बता ही चुके थे आपको क्या करना, पाँच दो सात, सात सात चौदह की चार हो गया। यहाँ पर देखो पहले क्या है, तीन का होगा ना डिवाइड, तो तीन का गुणा कर देते हैं, तीन अट्ठे चौबीस, हासिल लगा दो गया, तीन एम सत्ताईस हो दो उनतीस हो गया, हासिल लगा दो, बस यहीं पर छोड़ दो। अब देखो हमने जोड़ा सात पाँच बारह दो चौदह चार, हासिल लगा एक आठ हो गया, आठ तीन ग्यारह, ग्यारह में क्या जोड़ा जाए कि नौ आ जाएगा, ग्यारह में आठ जोड़ना पड़ेगा, यानी कि एक्स बराबर क्या आ गया, आठ आ गया, दूसरा नंबर निकल आया, तो आठ दूनी सोलह, सोलह और सात कितना हो जाएगा तेईस, फिर आठ पन्ने चालीस, चालीस से दो कम कर देंगे तो कितना हो जाएगा अड़तीस हो गया, तेईस अट्ठे एक सौ चौरासी, यहाँ से लगा अठारह हो गया। क्या निकालना था, औसत निकालना था भाई, तो मैं गुणा क्यों कर रहा हूँ, प्लस करना पड़ेगा, प्लस करके दो करना पड़ेगा, आठ तीन ग्यारह के एक हाथ से लगा एक हो गया, तीन तीन छः बटे दो कर दो तो दो तीन छः हो गया, जीरो दो पंजे दस आंसर। अगला सवाल, आप अभी थोड़ी देर पहले इस टाइप का कर चुके हैं तो गुणा करके उसी तरीके से करना और औसत मासिक निकालनी है, भाग करनी है। देखो अब 200 सवाल एक चैप्टर के करना बहुत बड़ी बात होती है, ठीक है। तो अब इसके लिए ये नहीं कहना कि कुछ भी करवाया नहीं ऐसे ही आगे बढ़ गए, ये आपकी बेवकूफ़ी होगी और मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ना, ये आपकी गलती है। अगर आप मुझसे कहते हो मुझे लगाने के लिए तो मेरा इंप्रूवमेंट हो रहा है, आप नहीं करेंगे तो आपका भैया नहीं होगा।
बाकी आप समझदार हैं, ठीक है। देखो अखिल और सुनीता की औसत इतनी दी थी, सुनीता और बीड़ा की इतनी दी गई थी, और बीना और अखिल की औसत आयु इतनी दी गई थी, बीड़ा की आयु कितनी होगी। तो यहाँ से देखो बीना की आयु किसमें किसमें दी गई थी, दोनों में दी गई थी, इन दोनों को जोड़ दो और इसको घटा दो, ये यानी कि इन दोनों को जोड़ा तीन एक चार तीन तीन छः हो गया, माइनस का इक्यावन किया तो चार से एक गया तीन गया, छः से पाँच गया एक बचा, तो आंसर तुम्हारा आ चुका। अगर जानना चाहते हो आता कैसे, तो देखो A plus B, B plus का सी और सी प्लस का ए, ठीक है। इनका एवरेज दे दिया हमको ए, इनका एवरेज दे दिया था बी, बी नहीं है, एक्स लो, वाई लो और जेड लो, ठीक है। किसी का भी हमसे पूछ सकता है, जैसे हमसे ए का पूछा था, हमने इन दोनों का क्या किया था, जोड़ दिया, यानी कि एक्स प्लस का जेड माइनस का वाई कर दिया, हमने आंसर अपना निकाल लिया, ठीक है। अगर मान लो ये सब एवरेज दिए, सम लिखते तो टू एक्स टू वाई और टू जेड होता, इन दोनों को जोड़ते यानी कि ए प्लस बी प्लस का सी प्लस का ए, तो क्या आ जाता, टू एक्स प्लस का वाई आ जाता। फिर क्या करते हैं हम इसका लिखते तो बी प्लस सी की जगह लिखते, यहाँ पर बी प्लस सी की जगह क्या लिखते, टू वाई लिखते, यानी कि टू ए प्लस का टू वाई बराबर में टू एक्स प्लस का वाई, यहाँ पर जेड करना पड़ेगा, एक सेकंड रुकना, ये ठीक है। अब यहाँ से देखो अगर हम इसको इस तरफ ले जाएं तो देखो क्या बनेगा, टू ए बराबर टू एक्स प्लस का वाई माइनस का क्या हो जाएगा, जेड करें, क्या गलती कर रहा हूँ, ठीक है, बाई हो गया टू, ये टू से टू कैंसिल हो गया तो ए बराबर क्या आ गया, एक्स प्लस का जेड माइनस का वाई। बस आपको ये देखना है पूछा क्या है, जैसे अगर बी पूछा जाता तो इन दोनों को जोड़ते तीसरे को घटा देते, ये आपकी प्रैक्टिस से आएगा। पहले दस के कह रहा था पाँच के पहले दस गुणो, पहले या पाँच हो गया, पचास हो गया, पचपन हो गया, बटे दो हो गया, यानी कि साढ़े सत्ताईस आंसर। ये तो सरल है। अब यहाँ से देखो x हमें देखना पड़ेगा सबसे पहले कहाँ पे दिया, दूसरे नंबर पे, यानी कि क्या नंबर है, दो दो चार, सॉरी दो दो चार है, तो चार का गुणा करेंगे चार पंजे बीस, हासिल लगा दो हो गया, चार दूनी आठ और दो दस हो गया, यानी कि हमने दूसरे नंबर तक उसकी डिजिट निकालनी जीरो आ रही। तो देखो पाँच चार नौ हो गया, नौ तीन बारह हो गया, बारह और आठ बीस हो गया, हासिल लगा दो, चार दो छः हो गया, छः चार दस हो गया, दस तीन तेरह हो गया, तेरह में कितना जोड़ें कि जो जीरो आ जाए, तो सात जोड़ना पड़ेगा, यानी कि एक्स बराबर क्या आ गया, सात आ गया। तो सात पंजे पैंतीस और तीन अड़तीस हो गया, नौ सत्ते तिरसठ, तिरसठ से अगर पाँच घटा देंगे तो अट्ठावन आ जाएगा। दोनों को जोड़ के दो का भाग कर दो, यानी कि आठ आठ सोलह की छः हासिल लगा एक हो गया, चार पाँच चार नौ बटे दो हो गया, अड़तालीस आंसर। अगला सवाल, अब यहाँ से देखो आपको कुछ नहीं करना है, मैं पुरुष का दिया गया था, देखो आराम से गुणा करो और मौज करो। नंबर छोटे छोटे दिए गए थे तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं। बराबर में one five five point five हमने नंबर कौन से लिए, ये लिए, तो ओरिजिनल नंबर से हमें कोई मतलब नहीं, जिससे काम किया उसी से सोल्यूशन। अगला सवाल, अब देखो दो व्यक्तियों की पाँच वर्ष पूर्व की दी गई थी, प्रेजेंट में आते तो दोनों में पाँच पाँच जोड़ना पड़ता, तो एक में ही जोड़ के इनका एवरेज कर लेते, सात पाँच बारह दशमलव पाँच हो गया। पाँच वर्ष बाद उनकी औसत आयु ज्ञात कीजिए, पाँच वर्ष बाद ज्ञात कीजिए, यानी कि इसके भी पाँच वर्ष बाद जाएंगे, पाँच और जोड़ दो, यानी कि सत्रह दशमलव पाँच। भाई देखो हम यहाँ पर कहीं थे, अगर हम प्रेजेंट में आते तो दोनों आदमियों में पाँच पाँच जोड़ना पड़ता, यानी कि यहाँ पर आते फिर तुम एवरेज निकालते, यानी कि दोनों आदमियों में दस जोड़ना पड़ता, फिर दो डिवाइड करते, तो एक आदमी में पाँच ही तो जोड़ना पड़ा एवरेज में, तो वही चीज़ हमने डायरेक्ट पाँच जोड़ा इसमें, और फिर अगले साल के लिए और बोला तो प्लस का पाँच। अगला सवाल, यहाँ से देखो x के पचास परसेंट प्लस वाई के तीस परसेंट, Percentage वाला सौ इधर पहुंचा दो तो इतना हो गया। कह रहा था औसत, औसत का मतलब क्या हो गया, डिवाइड हमें दो से करना पड़ेगा। पहले तो ये जीरो हटा दो यहाँ से, यहाँ लगा दो, ठीक है। तो यहाँ से आ गया फाइव एक्स प्लस का थ्री वाई बराबर दो पंजे दस हो गया, और दो चौकू आठ एक नौ हो गया, दो तीन छः हो गया। अब यहाँ से देखो हमें x और y का औसत चाहिए था, लेकिन x और y का डिफरेंस हमें पता था कितना है, दस है। तो अब यहाँ से हमें डिफरेंस पता लग गया, तो एक चीज देखो इसमें गुणा कर दें पाँच का, तो पाँच एक्स माइनस का पाँच वाई बराबर क्या हो गया पचास, यानी कि ये माइनस और ये प्लस फिर माइनस, ये कैंसिल आउट हो गया, पाँच तीन आठ वाई बराबर यहाँ से हो गया छः सौ चालीस, यानी कि अट्ठू अट्ठू चौंसठ अस्सी आ गया। अब यहाँ से देखो जब x बरा, वाई बराबर अस्सी आ गया तो x बराबर नब्बे हो गया, यानी कि एक सौ सत्तर बटे दो करेंगे तो दो अट्ठे सोलह, दो पंजे दस आंसर। अगला सवाल, प्रथम सात प्राकृतिक संख्याओं के वर्ग का औसत। देखो अगर फार्मूले याद होंगे तो बहुत बढ़िया से कर लेंगे, अगर नहीं याद होंगे तो और बढ़िया से नंबर कट जाएंगे। बटे छः ये एवरेज होता है, ठीक है। तो सिंपल एन प्लस वन, सात संख्याएं, सात एक आठ हो गया, सात दूनी चौदह एक पंद्रह हो गया, बटे छः कर दो, दो चौकू आठ, दो तीन छः, तीन पंजे पंद्रह, पाँच चौकू बीस आंसर। अगला सवाल, अब यहाँ से देखो पहली संख्या दूसरी संख्या की तीन गुनी है, यानी कि पहली संख्या दूसरी संख्या की, तो दूसरी संख्या अगर हम मान लेते हैं एक, तो ये कितनी होगी, तीन होगी। कह रहा था दूसरी संख्या तीसरी संख्या की दो गुनी है, यानी कि ये दो हो गया तो ये दो गुना कर दो, इसका दो गुना हो गया तीन गुना, तीन दूनी छः कर लो, बात खत्म। छः दो आठ एक नौ हो गया, नौ बटे तीन हमारे हिसाब से एवरेज पैंतालीस हो गया। कह रहा था पहली संख्या दूसरी संख्या के अंतर, तो छः पहली और दूसरी का, तो चार की वैल्यू हमें निकालनी थी। तो यहाँ से देखो ये तीन तरका नौ का गुना हो रहा था पंद्रह गुना, तो इसका भी पंद्रह गुना साठ आंसर। अगला सवाल, ये सवाल आप लोग खुद से करेंगे, अब तो अब नहीं करवाएंगे, ठीक है। इस समय जब हमने दो सौ एक नंबर पे आए थे, हमने पहला ही क्वेश्चन ये करवाया हुआ था। ये भी देखो बिल्कुल डिट्टो सेम आ गया। हमने सिंपल सा बोला था आपको गुणा करना पड़ेगा, गुणा करके कर लो, क्योंकि भैया देखो डेविएशन मेथड में जितना आप माइनस प्लस करेंगे ना उतना आपका दिमाग थकेगा। आप डायरेक्ट जोड़ के करेंगे, देखो गुणा करो जोड़ दो, फिर गुणा करो जोड़ लो, भाई ये चीज़ें सिंपल पड़ेंगी, नहीं तो आप मान के देखना मोस्टली गलत हो जाती चीज़ें। ऐसा एक्सपीरियंस लिया हुआ है इसलिए मैं आपको वो चीज़ बोल रहा हूँ। लेकिन यहाँ पर याद रखना औसत मासिक आय का सत्तर परसेंट पूछ रहा था, यानी कि जब तुम बचत और खर्च को जोड़ लोगे फिर बटे बारह करोगे, उसका हमें सत्तर परसेंट निकालना पड़ेगा। यानी कि अगर आपके पास टाइम कम बचता है, अगर इतना आप समझ गए तो इसका सात देख लेते, सात का मल्टीपल भी कुछ मिल रहा है, चलो एक बार ट्राई कर लेते हैं। तो ये पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच तो यहीं पे मिल गया, ये कटेगा नहीं। फिर यहाँ से किया सात एकम सात बचा कितना पाँच हो गया, फिर सात छक्का बयालीस सत्तू सत्तू उनचास तीन, ये भी कट गया सात से। अब यहाँ से देखो जब दो कट गए तो इसको देख लेते हैं, वैसे कटेगा तो नहीं क्योंकि यहाँ पर बारह यहाँ पर ग्यारह तो फर्क नहीं पड़ना, ये तो नहीं कटेगा, ठीक है। अब इसके बाद सोल्यूशन नहीं करना पड़ेगा, तो एक हिट एंड ट्रायल था, आ जाता तो बढ़िया, नहीं आया तो भी कुछ सोल्यूशन कर सकते हैं हम लोग। दस संख्याओं का औसत ए है, दसवें को छोड़कर प्रत्येक से सी घटाया जाता है, सी माइनस वन दसवीं संख्या से घटाया जाता है तो नया औसत सिंपल है। देखो दस संख्याओं का एवरेज ए था, ए यानी कि दस ए संख्या यानी कि सम आ गया टोटल। अब कह रहा था एक को छोड़कर सी घटाया गया यानी कि नाइन सी हो गया। अब जो एक संख्या है देखो वो तो इसमें आ चुकी ना, ये संख्या है वो नहीं लिख रहे भाई, दसवीं संख्या इसमें इंक्लूड है ना। अब इसमें से कोई भी संख्या हो सकती है दसवीं, हमें नहीं पता है एग्जैक्ट का ग्यारह हो का बारह हो, एग्जैक्टली बात कर रहा हूँ, लेकिन वो हम इसमें जोड़ चुके हैं भाई, सम लिखा तो इसमें जोड़ चुके हैं, उसमें से इतना घटाया जा रहा है, तो हम यहाँ से घटाएंगे सी प्लस का वन आ जाएगा, तो ये बना टेन ए, यहाँ पर माइनस का टेन सी प्लस का वन। अब यहाँ से एवरेज निकालना, डिवाइड कर दो, यानी कि ए माइनस का सी प्लस का पॉइंट वन आंसर। अगला सवाल, चलिए फिर आज यहीं तक रखते हैं। दो सौ पच्चीस आपके कंप्लीट हो गए, ठीक है, एक या दो वीडियो और आएंगी और कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। दो सौ पच्चीस सवाल हो गए, आप इनको रिवाइज कीजिए। बाकी आपके जितने भी प्रीवियस ईयर है तो मोस्टली ये समझिए आपके लेटेस्ट वाले सारे कंप्लीट हो चुके हैं, ठीक है। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।